हेलो बच्चों, हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका पावर शेयरिंग चैप्टर, जिसके अंदर हमने ये देखा था कि पावर शेयर करने से पावर कम नहीं होती है, बल्कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री अच्छे से वर्क करती है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि पावर शेयरिंग चैप्टर जब हमने पढ़ा था तो इसमें पढ़ा क्या क्या था कि इसके अंदर पावर शेयर होती है between different organs of government. इसमें हमने देखा था between different levels of government भी पावर शेयर होती है। बहुत सारे वेज बताए थे पावर शेयर करने के, और डेमोक्रेसी में बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है पावर शेयरिंग का। पावर शेयर होगी तभी ही कंट्री अच्छे से, डेमोक्रेटिक कंट्री अच्छे से वर्क कर पाएगी। इसमें हमने दो केसेस पढ़े थे, बेल्जियम का एंड श्रीलंका का। बेल्जियम एक छोटी सी जगह है जहाँ की पॉपुलेशन हरियाणा जितनी है जितनी हमारे हरियाणा की है। ठीक है, यहाँ पे दो लैंग्वेज ग्रुप्स हुआ करते थे, एक तो डच था जो कि आपके 59% था, मतलब कि मेजॉरिटी में था, दूसरा आपके फ्रेंच थे जो कि कम थे डच लोगों से, और बाकी 1% यहाँ पे जर्मन हुआ करते थे। बेल्जियम आ, अपनी बॉर्डर चार अलग अलग जगहों से शेयर करता है। इसका एमसीक्यू में क्वेश्चन आ जाता है, वो चार जगह कौन सी है, उनके नेम हमें ध्यान रखने हैं। एक तो है आपका लग्जमबर्ग, दूसरा है आपका Netherland, then France and Germany. ये चारों के नेम आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। बेल्जियम की कैपिटल है ब्रूजल, वहाँ पे उल्टा है, वहाँ पे फ्रेंच स्पीकिंग लोग ज़्यादा हैं। ठीक है, अब फ्रेंच लोग लोगों के पास आ, पूरे बेल्जियम में तो माइनॉरिटी है, लेकिन उनके पास ना एजुकेशन उनको काफ़ी पहले मिल गई थी और उनके पास वो इकोनॉमिक स्टेबल भी हैं। वहीं डच लोग इतने इकोनॉमिक स्टेबल नहीं है, उतने पढ़े लिखे भी नहीं है, तो उनको ना जलन होती है और फ्रेंच वाले लोग उनको दबाते भी हैं माइनर होने माइनॉरिटी होने के बावजूद भी। इस वजह से उनके बीच में कलेश चलते ही रहते हैं। तो वहाँ की गवर्नमेंट ने एक मॉडल लेके आया, उसमें उन्होंने पांच अमेंडमेंट किए थे कि भाई इनके हम सेपरेट गवर्नमेंट बना देंगे, बेल्जियम के लिए अलग, ब्रुजल के लिए अलग, और दोनों में सेम नंबर ऑफ मिनिस्टर्स रहेंगे दोनों ही ग्रुप्स के। ठीक है, कोई भी नया लॉ पास होगा तो सबकी मंजूरी होगी तभी लॉ पास होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों अलग अलग रहेंगी, स्टेट गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट नहीं होगी सेंट्रल गवर्नमेंट के। और एक सबसे बढ़िया चेंज किया था कम्युनिटी गवर्नमेंट बना के, जो कम्युनिटी वाइज उनकी प्रॉब्लम सुलझाएगी। वहीं हमने श्रीलंका का केस लिया था। श्रीलंका के केस में हमने क्या देखा था कि यहाँ पर भी सिन्हाला और तमिल स्पीकिंग लोग थे। सिन्हाला लोग मेजॉरिटी में थे, उन्होंने गवर्नमेंट भी अपनी बना ली, अपना रिलीजन बुद्धिज्म को भी मेन घोषित कर दिया था, एंड यूनिवर्सिटी और एग्जाम्स में और जॉब्स में भी सिन्हाला को ही प्रायोरिटी दी जाएगी, और उन्होंने तमिल्स को इग्नोर किया और इससे हुई थी सिविल वॉर। दोनों के अंदर ही डेमोक्रेसी थी श्रीलंका और बेल्जियम में, लेकिन बेल्जियम का मॉडल के अंदर सबको प्रायोरिटी दी गई थी सारे ग्रुप्स को, इसलिए वहाँ अच्छा चला और श्रीलंका के अंदर सिविल वॉर हो गई थी। इसमें हमने देखा था कि दो रीज़न होते हैं पावर शेयरिंग में, प्रूडेंशियल एंड मॉरल रीज़न, क्यों पावर शेयरिंग डिजायरेबल है। और उसके बाद हमने देखा था कि पावर शेयरिंग के डिफरेंट वेज होते हैं, वो सारे कॉन्सेप्ट हम इस चैप्टर में आगे कवर भी कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं हम पावर शेयरिंग चैप्टर, जिसके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस। फर्स्ट आता है हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग अरेंजमेंट जो होता है वो किस में डिवाइड करता है पावर्स को।
तो हॉरिजॉन्टल जैसे एक ही लेवल पर हमारी बॉडी के ऑर्गन्स सेम लेवल पर है, तो हॉरिजॉन्टल में भी सेम लेवल पे होते हैं, ठीक है। डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में पावर डिवाइड होती है, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी एंड लेजिस्लेटिव में, तो डिफरेंट ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट आ जाएगा। आंसर वुड बी ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Under which of the following power shared in the community government. अभी मैंने बताया था कि सबसे बढ़िया चेंज कम्युनिटी गवर्नमेंट का क्या था बेल्जियम के अंदर, ठीक है। तो किसमें हुई थी ये पावर डिवाइड कम्युनिटी गवर्नमेंट किसके लिए बनती थी? ऑर्गन नहीं, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट नहीं, ये तो फेडरल सिस्टम हो जाता है। ऑर्गन वाला हमने देख ही लिया, हॉरिजॉन्टल हो जाता है। State government and community government ये भी नहीं होगी। और डिफरेंट सोशल ग्रुप के लिए, अलग अलग लैंग्वेज ग्रुप के लिए बनाई गई थी कम्युनिटी गवर्नमेंट। तो आंसर इज ए. चलिए आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement on power sharing and select the answer. आपको इनका बताना है कि कौन सा करेक्ट है, ठीक है, किसके लिए? पावर शेयरिंग के लिए। It is good for democracy, हाँ होती है। हार्मनी मतलब पीस बना के रखती है डिफरेंट ग्रुप्स के बीच में, यस बिल्कुल सही। It brings the transparency in the government. Democracy के अंदर क्या होता है, आपको राइट टू इन्फॉर्मेशन का राइट होता है, आप जान सकते हैं सरकार कैसे वर्क कर रही है। कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं जान सकते, बाकी सब जान सकते हैं। तो ट्रांसपेरेंसी ऑफर करती है, yes. It brings social political competition among parties. Parties के बीच में कॉम्पिटिशन तो लाती है, पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन, सोशियो नहीं लाती, सोशल कॉम्पिटिशन नहीं लाती है, ठीक है। यहाँ पे हेल्दी कॉम्पिटिशन हो जाता है, तो फोर्थ नहीं होगा। तो answer is first, second and third, तो ए आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। Consider the following statement regarding the power sharing arrangement in Belgium. Belgium के कैसा पावर शेयरिंग का अरेंजमेंट हुआ था और उसमें क्या इनकरेक्ट वन था, ये हमें निकालना है, ठीक है। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस भी किया। इक्वल नंबर ऑफ मेंबर और डच और फ्रेंच कम्युनिटी के रहेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर, ये वाला तो ट्रू है। सेपरेट गवर्नमेंट बनेगी सेपरेट गवर्नमेंट बनेगी ब्रुसेल्स के लिए विद इक्वल रिप्रेजेंटेशन, ये भी सही है। इक्वल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है समझिए इस चीज़ को। मान लीजिए एक जगह पर डेढ़ सौ लोग हैं, ठीक है, जिसमें से फिफ्टी तो मेल हैं एंड हंड्रेड फीमेल हैं। और इक्वल रिप्रेजेंटेशन का मतलब होता है कि हमने डिसाइड कर लिया कि हर पचास लोग एक वोट देंगे, तो मेल का हो जाएगा एक वोट और फीमेल का हो जाएंगे दो वोट, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी दो बार आएगा, इसी को हम बोलते हैं इक्वल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। तो ये भी ट्रू है। The state government to be subordinate, state government subordinate रहेगी सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो ये नहीं है, हमें भी पता है, ये अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट अपने अपनी पावर परफॉर्म करेगी और कोई किसी के अंडर नहीं होगा। और कम्युनिटी गवर्नमेंट तो बनाई ही बनाई ही गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Assertion, majority community is dominant in a few democratic state. कुछ डेमोक्रेटिक स्टेट में कुछ मेजॉरिटी कम्युनिटी डोमिनेंस रखती है, जैसे श्रीलंका के केस में हुआ था, सिन्हाला ने डोमिनेंस रखा था तमिल्स के ऊपर, ठीक है। रीजन है इसका, dominance can undermine the unity of the country. हाँ, डोमिनेंस से कंट्री की यूनिटी अंडरमाइन हो सकती है, दब सकती है, तो ये भी ट्रू है, ठीक है। तो अब हम इसमें देखना है कि ये दोनों इंडिपेंडेंटली तो ट्रू है, पर क्या ये रीजन इस असर्शन का है, इंडिपेंडेंटली ये ट्रू होने के बावजूद भी इनका कोई रेलेवेंस बैठ रहा है? तो मेजॉरिटी कम्युनिटी डोमिनेट करती है कुछ डेमोक्रेटिक स्टेट में, लेकिन ये हर जगह नहीं है कि डोमिनेंस होगा तो कंट्री की यूनिटी हार्म होगी, मोस्ट ऑफ द केसेस में ये होता ही है। तो answer would be B, both A and R true and R is not correct explanation of A. आगे बढ़ते हैं वेरी शॉर्ट टाइप आंसर्स पे। How and when Sinhala recognise as the official language of Sri Lanka? कैसे हुआ था श्रीलंका के अंदर सिन्हाला लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज का थप्पा कैसे मिला था? तो सिन्हाला को रिकॉग्नाइज किया था ऑफिशियल लैंग्वेज जब श्रीलंका में एक एक्ट पास किया गया था 1956 ईयर में, वहाँ पर सिन्हाला, क्योंकि सिन्हाला लोग ही मेजोरिटी में थे, उन्होंने ही अपनी गवर्नमेंट बना ली, तो उनकी ही लैंग्वेज सिन्हाली को ही ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था कि यूनिवर्सिटीज़ में, एग्जाम्स में, ऑफिशियल वर्क के लिए सिन्हाला लैंग्वेज को यूज़ किया जाएगा, ठीक है। Which type of power does community government in Belgium enjoy? Belgium में जो कम्युनिटी गवर्नमेंट बनी थी उनके पास किस तरह की पावर हुआ करती थी? तो जो गवर्नमेंट थी बेल्जियम के अंदर, वो कम्युनिटी गवर्नमेंट, वो बेसिकली कल्चरल, एजुकेशनल, ऐसे इश्यूज जो लैंग्वेज के द्वारा आते थे उनको, लैंग्वेज के रिगार्डिंग जो इश्यूज आते थे उनको उस पर्टिकुलर कम्युनिटी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करवाती थी community government. What type, what system of power sharing is called checks and balances? ठीक है, तो हमने देखा था कि डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में पावर शेयर होती है। ऑर्गन मतलब जो सेम पेस पे रहेंगे, ठीक है। तो जब हर organ, legislative, legislature, executive and judiciary, तीनों ऑर्गन अपना अपना काम कर रहे होंगे तो ऑर्गन सामित नहीं तो है, जैसे पड़ोसी होते तो हम पड़ोसियों को देख सकते हैं, वैसे ही सेम ऑर्गन सेम लेवल पे रहेंगे तो एक दूसरे को देख सकते हैं, तो उसी को हम चेक्स एंड बैलेंस कहते हैं। तो जब हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर होता है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के बीच, वहाँ पे वो एक दूसरे का काम को देख सकते हैं कि कोई अपना पावर का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहा, ज़्यादा इस्तेमाल तो नहीं कर रहा, ठीक है। Short answer type question, power sharing is the essence of democratic government. आपको बताना है कैसे पावर शेयरिंग जरूरी है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए। तो क्या होता है, पावर शेयर की जाती है डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट में। कौन कौन से ऑर्गन होते हैं? लेजिस्लेचर जो लॉ बनाती है, एग्जीक्यूटिव जो लॉ उन लॉज को एग्जीक्यूट करवाती है, एंड जुडिशरी कि अगर आपके साथ अन्याय हो तो आपको न्याय दिलवाने का काम करती है। इसी को हम हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग बोलते हैं जो इंडिया में होता है। Power एक और तरीके से शेयर की जा सकती है among government at different level. Level क्या होते हैं? Central government, state government and third type भी बनाया गया है लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। इसको हम जनरल गवर्नमेंट बोलते हैं पूरी कंट्री के लिए, ठीक है। And government at the provincial और रीजनल लेवल, मतलब स्टेट लेवल पे होती है। तो अगर इसको हम समझे तो बेसिकली डिफरेंट लेवल्स के बीच में पावर डिवाइड होती है, जिसमें सेंट्रल, स्टेट और लोकल आता है, ठीक है। और तीनों अपनी अपनी पावर को इंडिपेंडेंटली एक्सरसाइज करते हैं। थर्ड टाइप की होती है कम्युनिटी गवर्नमेंट। पावर शेयर की जाती है between different social group. Social group कौन से हो सकते हैं? रिलीजियस बेसिस पे हो सकते हैं, लैंग्वेज बेसिस पे हो सकते हैं, ठीक है। जैसे रिलीजियस एंड लिंग्विस्टिक एग्जाम्पल जैसा बेल्जियम के अंदर हुआ था, डच और फ्रेंच लोगों के लिए कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई गई थी, ठीक है। चलिए, पावर शेयर होती है पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में। जैसे दो पार्टी हैं या तीन पार्टीज हैं, वो इलेक्शन में खड़ी हो रही हैं, तो उनके पास भी तो पावर है। अगर वो इलेक्शन में जीत जाती हैं तो वो गवर्नमेंट बनाएगी, उनके पास पावर आएगी, वो लोगों के हित के लिए काम करेंगे, ठीक है। प्रेशर ग्रुप, ऐसे ग्रुप जो प्रेशर बनाने का काम करते हैं। Let suppose जो पार्टी हार गई तो वो क्या करेगी, मेन जो जीती हुई पार्टी है उस पर प्रेशर बनाएगी कि देखो तुम्हारी पॉलिसीज की वजह से तुमको इलेक्ट किया गया है, अब तुम लोगों के हित के लिए काम करो। इन्हीं को बोलते हैं प्रेशर ग्रुप, जो प्रेशर बनाते हैं। और मूवमेंट्स, जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन ये बनाया गया था तो नर्मदा रिवर का ओवर एक्सप्लोइटेशन हो रहा था पानी का, उसको बचाने के लिए। तो इस मूवमेंट्स के द्वारा भी पावर का इस्तेमाल करके गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाया जा सकता है और लोगों के हित के लिए काम किया जा सकता है, ठीक है। चलिए, in long run power is shared among different political parties that represent different ideologies and social groups. और पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में भी पावर होती है, उनके पास अपनी अपनी अलग पॉलिसीज, अपने अपने अलग आइडियोलॉजीज होती हैं। कोई एजुकेशन को आगे बढ़ाना चाहता है, जो कोई गरीबों को आगे बढ़ाना चाहता है, कोई बैकवर्ड क्लासेस के लिए काम कर रहा होता है। तो इस तरीके की पावर इनके पास होती है। चलिए, sharing of power makes country more powerful and united. Power share country से कंट्री स्ट्रांग होती है, पावर डिवाइड नहीं होती। जैसे मम्मी ने भैया को बोला तुम किचन का काम देखो, दीदी को बोला कि भाई मार्केट का काम देखो, तो काम जल्दी होएगा, लड़ाइयाँ कम होएगी। ऐसे ही कंट्री रन करती है। फर्स्ट रीज़न क्या है पावर शेयरिंग का? ये मदद करती है रिड्यूस करने में पॉसिबिलिटी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। जैसे भैया दीदी अब लड़ेंगे नहीं, दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं, ऐसे कंट्री में आप कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे, सब अपना अपना काम देखेंगे क्योंकि सबको प्रायोरिटी मिलेगी, ठीक है। <coughs> Power sharing is good way to ensure the stability of political order as social conflict often leads to violence and political instability. तो पावर शेयरिंग होएगी तो क्या होएगा, वायलेंस कम होगा, क्योंकि इसके अंदर क्या होएगा, हर सोशल ग्रुप को इक्वालिटी प्रोवाइड की जाएगी। Imposing the will of the majority community over the other. क्या होता है कई जगह, जैसे श्रीलंका में हुआ था, सिल्हाना ने तमिल्स के ऊपर हावी हुए थे, तो अगर किसी एक मेजॉरिटी कम्युनिटी, एक किसी एक मेजॉरिटी कम्युनिटी अपनी विल दूसरों पे हावी करेगी तो क्या होएगा, कंट्री की यूनिटी टेम्पर होती है, ठीक है। तो अगर दोनों को ही पावर दे दी जाएगी अपनी अपनी, तो वहाँ पे दोनों ही ग्रुप्स अच्छे से रहेंगे बिना झगड़े के, ठीक है। Tyranny of majority is not only oppressive for the minority but also it brings to ruin the majority. अब इस सेंटेंस का मीनिंग है कि ऐसा नहीं है कि मेजॉरिटी सिर्फ माइनॉरिटी को दबाती ही है, सप्रेस करती है, बट ये क्या करती है, जो कंट्री की यूनिटी होती है, मेजॉरिटी होती है, उसको भी पूरी तरीके से टेम्पर कर देती है, ख़राब कर देती है। जैसे श्रीलंका में हुआ था, मेजॉरिटी कम्युनिटी होने के बावजूद भी एंड में वहाँ पे सिविल वॉर हुई थी, ठीक है। चलिए, another important reason is that the very spirit of democracy is power sharing. मतलब पावर शेयरिंग मसाले का काम करते हैं, नमक का काम करते हैं डेमोक्रेसी में। जैसे नमक खाने में ज़रूरी है, पावर शेयरिंग डेमोक्रेसी के लिए ज़रूरी है। A democratic rule involves sharing power with those affected by its exercise and who have to live with its effect. People have a right to be consulted on they they are to be governed. तो इसमें लिखा हुआ है कि डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर होता क्या है ना कि जब पावर शेयरिंग होती है, ठीक है, तो ये हो तो रही है, लेकिन ये भी देखना होता है कि लोग चाहते कैसे हैं कि वो कैसे गवर्न होना चाहते हैं। हो सकता है कि उनका एक वे ऑफ गवर्निंग हो कि भाई हमें तो जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव चाहिए हमारी कास्ट के चाहिए, ठीक है, लेकिन सही क्या होगा कि जो मेजॉरिटी ऑफ पीपल है उसमें डिफरेंट डिफरेंट कास्ट होगी, तो सब लोगों की इच्छा हो, भले वो माइनॉरिटी हो भले वो मेजॉरिटी हो, कि वो कैसे गवर्न होना चाहते हैं, ठीक है, एक इम्पार्शियल वे में होना चाहते हैं कि वो चाहते हैं उनके साथ पार्शियलिटी हो, माइनॉरिटी को इग्नोर किया जाए, उनकी इच्छाओं को दबाया जाए, ठीक है। And a legitimate government is one where citizen through participation acquire stake in the state. और एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कैसे होती है, जब सब लोगों का इन्वॉल्वमेंट होता है उसमें अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनने के लिए, ठीक है। चलिए लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखते हैं। How is the idea of power sharing emerge? Power sharing का आइडिया कैसे आया था और इसके हमें डिफरेंट फॉर्म बतानी है। तो जो पावर शेयरिंग का आइडिया आया था emerge contrary to the notions of undivided political power. Earlier it was believed, पहले ये माना जाता था कि अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर होती थी, मतलब पावर एक ही के हाथ में रहे, है ना, जैसे राजाओं के हाथ में होती थी, तो सबको लगता था एक के हाथ में पावर रहेगी तो वो सबको अच्छे से गवर्न कर पाएगा, क्योंकि उसको पता होएगा कैसे वर्क करना है, कैसे कंट्री को चलाना है, ठीक है। तो ये लगता था कि एक ही के पावर में पावर, एक ही के हाथ में पावर होनी चाहिए, या तो एक ग्रुप के हाथ में या एक इंडिविजुअल के हाथ में। It was felt that if the power, और अगर ये लगता, कुछ लोगों का ये मानना था कि अगर पावर अलग अलग के हाथ में दे दी जाएगी तो ये पॉसिबल नहीं होगा जल्दी डिसीजन लेना और फिर उसको एनफोर्स करवाना, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे लोगों को समझ में आने लगा कि अगर एक ही के हाथ में पावर दे देंगे तो उस इंसान का, उस ग्रुप का दिमाग खराब हो जाएगा, इसलिए पावर को डिवाइड करो ताकि कोई भी अनलिमिटेड यूज़ नहीं कर पाए, इलीगल यूज़ नहीं कर पाए उस पावर का, ठीक है।
चलिए डिफरेंट फॉर्म्स की बात करें तो हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग होती है जिसके अंदर डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में पावर डिवाइड होती है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, और ये तीनों ही एक दूसरे के ऊपर चेक एंड बैलेंस रखते हैं, चेक करते हैं कि कोई अपनी पावर को एक्स्ट्रा इस्तेमाल तो नहीं कर रहा, ठीक है। वर्टिकल पावर शेयरिंग में क्या होता है, डिफरेंट लेवल्स के बीच में पावर डिवाइड होती है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, फिर आ जाती है आपकी स्टेट गवर्नमेंट, एंड फिर थर्ड टायर भी इंट्रोड्यूस हुआ है, that is our local government, ठीक है। चलिए थर्ड आती है empowering social group. Social group के बीच में पावर डिवाइड होती है, ठीक है, जैसे कोई रिलीजियस ग्रुप हो गए या लिंग्विस्टिक ग्रुप हो गए, जैसे हमारे बेल्जियम के केस में होता डच और फ्रेंच लोगों के लिए कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई गई थी, ठीक है। और कुछ रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज भी होती हैं, जैसे कि इंडिया में होता है S T, S T, O B C के लिए पार्लियामेंट लेजिस्लेटिव असेंबली में सीट रिजर्व कर दी गई है ताकि उन क्लासेस को भी, बैकवर्ड क्लासेस को भी आगे आने का मौका मिले और उनको एकदम अलगाव नहीं फील हो कंट्री से, ठीक है। तो ये सोशल ग्रुप हो जाते हैं। और पावर शेयर होती है पॉलिटिकल पार्टी और प्रेशर ग्रुप और मूवमेंट्स के बीच में, ये मैंने आपको बता दिया था। जो पार्टी जीतेगी पॉलिटिकल पार्टी, उसके हाथ में पावर रहेगी, वो गवर्नमेंट चलाएगी। प्रेशर ग्रुप, जो पार्टी हारेगी वो प्रेशर बनाने का काम कर सकती है, ठीक है, तो उसके हाथ में भी ये पावर है। एंड मूवमेंट्स, जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन है ना, जिसके अंदर क्या होगा कि भाई कुछ ऐसे मूवमेंट्स के द्वारा प्रेशर बनाया जाता है गवर्नमेंट के ऊपर कि भैया आप लोगों के हित के लिए काम करो, ठीक है। तो इसको पढ़ लेते हैं। Power sharing is seen the way political parties, pressure group, social movement control those in power. जो पावर में होते हैं उनको भी ये लोग कंट्रोल करते हैं, ठीक है। Such competition ensure that power does not remain in one hand. तो ये दिखाता है कि पावर किसी एक के हाथ में नहीं रहे, अगर पावर है भी तो हम उस पर प्रेशर बनवा के काम करवा रहे हैं लोगों के हित के लिए, ठीक है। Power is shared among different political parties that represent different ideologies and social group. तो पावर किनके हाथ में होती है, जो पार्टीज अलग अलग पॉलिसीज बनाती है, अलग अलग आइडियोलॉजीज होती है, ताकि उनकी आइडियोलॉजीज, उनकी पॉलिसीज लोगों के हित के लिए लोगों के सामने आए, फिर अगली बार लोग उनको चुने, ठीक है। चलिए यहाँ होता है आपका पावर शेयरिंग चैप्टर कंप्लीट, सारे कॉन्सेप्ट्स के साथ, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। I hope you guys like it. Chapter federalism के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। फेडरलिज्म का मतलब होता है जिस कंट्री के अंदर पावर का डिवीजन होता है at different levels of government. Central government जो पूरे नेशन का ध्यान रखती है, देन स्टेट गवर्नमेंट जो स्टेट्स का ध्यान रखती है, फिर एक थर्ड टायर ऑफ गवर्नमेंट भी इंट्रोड्यूस हुआ था जो कि लोकल गवर्नमेंट थी, जो लोकल लेवल पे प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करवाती है। इनके बीच में पावर शेयर होती है। तो फेडरलिज्म वहीं से ही आता है। फेडरल होने का मतलब ही यही है, पावर का शेयर होना, किसी एक यूनिट के हाथ में पावर नहीं होना। अगर किसी एक यूनिट के हाथ में पावर होती है उसे हम यूनिटरी गवर्नमेंट कहते हैं। तो यही कुछ कॉन्सेप्ट हमने इस चैप्टर में करे थे। अब इसके हम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देख लेते हैं।
विद कॉन्सेप्ट। सबसे पहले एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस देखेंगे। एमसीक्यू में आपका फर्स्ट क्वेश्चन ही वही आ गया जो मैंने अभी आपको बताया था। आपको फीचर बताना है यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का, जिसमें एक लेवल रहता है मेजर, बाकी सब उसके अंदर आते हैं, उसी की उस लेवल ऑफ गवर्नमेंट की जो सेंट्रल गवर्नमेंट की ही चलती है सब जगहों पर। तो there are to और मोर लेवल, ये तो बिल्कुल भी नहीं होते, ये तो हमारे फेडरल गवर्नमेंट में होते हैं। Different tier of government govern the same citizen, different tier मतलब डिफरेंट लेवल्स, वो भी नहीं होते यूनिटरी में। Each tier of government has its own jurisdiction, तो आ, सब का अपना अपना एक एरिया होता है, जैसे central government, nation, state government, state, but इसमें यूनिटरी में ऐसा भी नहीं होता। तो the sub unit are subordinate to the central government, central government main होती है और बाकी सब उसके सबऑर्डिनेट होते हैं, अंडर होते हैं। तो ये हो गया करेक्ट आंसर डी। आगे बढ़ते हैं, the head of gram panchayat, gram panchayat का हेड सर कहलाता है सरपंच, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं, आंसर इज बी सरपंच। आगे बढ़ते हैं, इस इमेज से आपको क्या दिखता है, कौन से लीडर हैं ये? तो ये हैं हमारे अटल बिहारी वाजपेयी। यहाँ पे आपको सिंबल भी दिख जाएगा कमल का, ये है हमारी बीजेपी गवर्नमेंट का सिंबल। ये कुर्सी पे बैठे हैं, यहाँ एक मशाल चल रही है कोलिशन गवर्नमेंट की। कोलिशन गवर्नमेंट क्या होती है, बीजेपी एक अच्छी नामी पार्टी थी, पहले इतना फेमस नहीं थी, तो कोलिशन गवर्नमेंट बनाई थी ताकि बाकी अदर पार्टीज़ का भी इनको सपोर्ट मिल जाए। एंड अलायंस के बाद अगर वो जीत जाती हैं तो उनको हम कहते हैं कोलिशन गवर्नमेंट। और यहाँ पे आपको अलग अलग पार्टीज़ के सिंबल, साइकिल, पत्ती ये दिख रही हैं, ये अलग अलग पार्टीज़ के लीडर आपको यहाँ दिख रहे हैं और इसी से बीजेपी ने कोलिशन गवर्नमेंट बना ली थी। तो ये हैं हमारे ए बी वाजपेयी डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, assertion a major step toward decentralisation, मतलब हम वर्ड्स को समझ के उसके कॉन्सेप्ट से हम डेफिनेशन करके एंड यहाँ से दो तीन वन वन मार्क्स के क्वेश्चन भी कर लेंगे हर क्वेश्चन से ही, तो ध्यान से समझिएगा। डिसेंट्रलाइजेशन क्या करता है, डिसेंट्रलाइजेशन पावर का डिसेंट्रलाइजेशन मतलब पावर को लेना, डिसेंट्रलाइज कर देना, पावर को सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट से लेना एंड लोकल गवर्नमेंट को सौंप देना इज डिसेंट्रलाइजेशन, ठीक है। ये सबसे पहले 1992 में हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करके, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर चेंजेस लाकर। तो हाँ, constitution was amended to make the third tier of democracy more powerful and effective. Constitution को अमेंड इसलिए किया था, जो थर्ड टायर था लोकल गवर्नमेंट, उसको पावरफुल करना, इफेक्टिव करना। तो डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब यही है, उन दोनों से पावर ली और लोकल को दे दी। और इसमें इसलिए किया गया था ताकि हम लोकल गवर्नमेंट को भी पावरफुल करें। तो रीजन भी करेक्ट है और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का।
A would be its answer. आगे बढ़ते हैं हम वेरी शॉर्ट टाइप आंसर में। इसमें हम देखते हैं जो आपका आंसर लिखने होंगे वो दो लाइन में आपको मैक्सिमम लिख देने, दो तीन लाइनों में। How do central and state government enjoy their power in federal system? Federal system के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के पास कैसे पावर होती है, वो कैसे इंजॉय करता है अपनी पावर को। तो यूनिटरी सिस्टम के अंदर क्या होता है ना कि केवल वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट ही होता है, ठीक है, और उसके अंदर जो उसकी छोटी छोटी यूनिट्स होती हैं उस एक गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर वो उसके सबऑर्डिनेट होती हैं। लेकिन फेडरल सिस्टम में ऐसा नहीं होता, इसके अंदर पावर सेंटर और स्टेट के बीच में डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, इनका अपना अपना जुरिडिक्शन होता है, अपने अपने एरिया को ये ध्यान रखती हैं, गवर्न करती हैं, ठीक है। चलिए, explain the vertical distribution of power. Vertical, vertical होगा तो एक ऊपर एक नीचे फिर नीचे होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, central government, state government, local government के बीच में पावर का डिवीजन होता है, ठीक है। इसको वर्टिकल डिवीजन भी बोलते हैं हम, और उसके अलावा हम इसको बोलते हैं पावर का division between levels of government, ठीक है। Power is shared among different level of of government, इसको हम वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर कहते हैं। इसके अंदर इन्वॉल्व होता है हायर लेवल से लोअर लेवल ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। सबसे पहले यूनियन गवर्नमेंट या हम सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं, जो सेंटर पे होती है, जो नेशन का ध्यान रखती है। देन स्टेट गवर्नमेंट जो स्टेट का ध्यान रखती है, एंड लास्ट लोकल गवर्नमेंट जो हमारी सिटी, म्यूनिसिपैलिटी, विलेजेस का ध्यान रखने के लिए होती है, ठीक है। सिटी में म्यूनिसिपैलिटी होती है, विलेजेस में ग्राम पंचायत होती है। Why was state reorganisation commission form? State को रीऑर्गेनाइज करने के लिए कुछ स्टेट की बाउंड्री कम करी, कुछ स्टेट की बाउंड्री बनाई बनाई गई थी। स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज करने के लिए रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन फॉर्म की गई थी, ठीक है। ये फॉर्म हुई थी हमारे 1954 में, ताकि रिकमेंड किया जाए creation of state on the basis of linguistic basis. कुछ स्टेट को लैंग्वेज के बेसिस पे बनाया गया था, कुछ स्टेट को बाउंड्री के बेसिस पे बड़ा या छोटा किया गया था, रीऑर्गेनाइज किया गया था, उसी के लिए कमीशन बनी थी। Explain the three fold distribution of legislative power between the union state government. Three fold distribution का मीनिंग क्या है वो देख लेते हैं पहले। तो थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन होता है कि पावर सेंटर और स्टेट के बीच में तो रहती है, लेकिन वो कंट्री को कैसे गवर्न करेंगे ये अपने अपनी चीज़ों को वो डिवाइड कर लेते हैं। उसके लिए एक सिस्टम बनाया गया था। इसके अंदर क्या होता है, लेजिस्लेटिव पावर को डिवाइड कर दिया जाता है यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन हमारे यहाँ पे सुप्रीम है, मेन है, कॉन्स्टिट्यूशन की चीज़ों के आगे किसी की नहीं चलती है, तो इसलिए गवर्नमेंट को अपने अपने एरियाज दे दिए हैं तीन लिस्ट के द्वारा कि आप इन लिस्ट के माध्यम से गवर्न करोगे, union list, state list, concurrent list. इनको हम देख लेते हैं आगे, ठीक है।
ये यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में क्या होता है, यूनियन लिस्ट के जो मैटर्स होते हैं वो नेशनल इंपॉर्टेंस के होते हैं, उसके जितने भी लॉज होते हैं वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट बनाती है, जैसे डिफेंस हो गया, आर्मी हो गई। स्टेट लिस्ट में वो मैटर होते हैं जो स्टेट इंपॉर्टेंस के होते हैं, जैसे एग्रीकल्चर, इरिगेशन हो गया, है ना, और कुछ भी वेलफेयर स्कीम होगी, इन सब के डिसीजन बनाने की पावर स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में होती है। एंड कॉन्करेंट लिस्ट में दोनों ही नेशनल स्टेट दोनों की ही इंपॉर्टेंस के मैटर होते हैं, इनके लॉज दोनों ही गवर्नमेंट मिलके बनाती है। लेकिन अगर कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तो किसकी सुनी जाती है, हमारी यूनियन गवर्नमेंट की, बड़े भाई की। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। शॉर्ट आंसर टाइप में तीन प्रोविजंस बताने हैं आपको जो कि बनाए गए थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 1992 में, जब आपको थ्री टायर गवर्नमेंट को हमें मोर इफेक्टिव बनाना था। देखो थ्री फोल्ड में तो हमारे तीनों लिस्ट आएंगी, थ्री टायर में हमारे लेवल्स आएंगे, ये ध्यान रखना। ठीक है, तो अब ये कॉन्स्टिट्यूशनली ज़रूरी हो चुका है कि इलेक्शन, रेगुलर इलेक्शन कराना ज़रूरी है लोकल गवर्नमेंट में भी, सेंटर और स्टेट में तो होते ही हैं, लोकल में भी अब आपको कराने पड़ेंगे क्योंकि ये नया टायर ऑफ गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था। सीट्स रिजर्व की जाती हैं इन इलेक्टेड बॉडीज में, मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली, पार्लियामेंट वगैरह में। And executive heads of these institutes for the scheduled caste, scheduled tribe and other backward classes. SC, ST and OBCs के लिए भी अब सीट रिजर्व की जाएंगी, अब ये भी इलेक्ट करे जा सकते हैं ताकि जो इनकी कम्युनिटी के लोग हैं उनकी भी विशेष को आगे रखा जाए, इसी एम से इनको रिजर्वेशन दिया गया है। ठीक है, और वन थर्ड सीट विमेन को भी रिजर्व की जाएगी ताकि वुमेन एम्पावरमेंट को भी बढ़ावा मिल सके। ठीक है, एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन बनाई गई थी, इसका नाम स्टेट इलेक्शन कमीशन था, जो कि लोकल लेवल गवर्नमेंट, जो लोकल लेवल के इलेक्शन होंगे उनको गवर्न करेगी। एक इलेक्शन कमीशन होती है जो सेंट्रल स्टेट वालों को देखती है। ये स्टेट कमीशन जो भी हमारे पंचायत म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन होंगे उनका ध्यान रखेगी, उनकी मॉनिटर होगी। ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट के पास जो बजट आएगा, रेवेन्यू आएगा, वो लोकल गवर्नमेंट के साथ शेयर करेगी ताकि लोकल लेवल पे भी डेवलपमेंट वो लोकल गवर्नमेंट उस रेवेन्यू के साथ कर सके। ठीक है, चलिए आपको पांच एडवांटेज बताने हैं डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के। डिसेंट्रलाइजेशन में समझा चुकी हूँ, सेंट्रल स्टेट से पावर लेके लोकल गवर्नमेंट को देना। ठीक है, इसमें पावर शेयर की जाती है सेंट्रल स्टेट की लोकल के साथ ताकि इनके ऊपर बर्डन कम हो सके और लोकल लेवल पे प्रॉब्लम रिजॉल्व किए जा सके। ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, इश्यूज हो सकते हैं, तो अगर वो लोकल लेवल पर सॉल्व हो जाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। ठीक है, people have better knowledge of problems in their locality. जो लोकल लेवल के जो लीडर्स बनेंगे, रिप्रेजेंटेटिव होंगे, उनको उनके लोगों की प्रॉब्लम ज़्यादा अच्छे समझ में आ सकेगी और वो लोकल लेवल पे इजीली सॉल्व हो जाएगी। अब सोचो कोई एक एट्थ क्लास का बच्चा प्रिंसिपल के पास जाए तो वो दिक्कत की बात है ना, लेकिन वो अपनी क्लास टीचर के पास जाए तो क्लास टीचर अच्छे से उसकी प्रॉब्लम सॉल्व समझ पाएगी और सॉल्व भी जल्दी हो जाएगी। तो क्लास टीचर ने प्रॉब्लम सॉल्व कर दी तो प्रिंसिपल के पास इतना समझ थोड़ी रहता है कि हर एक बच्चे की प्रॉब्लम सुने। तो इसी एम से लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम बनाया गया था। और people have better knowledge of their own problems, और वहाँ के लोकल लोगों को ज़्यादा पता होगा कि लोकल प्रॉब्लम्स क्या क्या हो सकती है, तो वो उसको इफेक्टिवली रिजॉल्व भी करवा पाएंगे। They know better where to spend money and local leaders को पता भी होता है कि कहाँ उनको पैसा और रिसोर्सेज खर्च करने हैं ताकि लोग एफिशिएंटली उनका इस्तेमाल कर सकें। एंड लोग लोग जो होंगे लोकल लेवल पे पार्टिसिपेट कर सकेंगे डायरेक्ट डिसीजन मेकिंग के अंदर, तो इससे क्या होगा, डिसीजन और भी इफेक्टिव होंगे उनके लिए। लॉन्ग आंसर टाइप में हम चलते हैं। आपको coming together, holding together federation को समझाना है। देखो कमिंग टुगेदर मतलब दो तीन इंडिपेंडेंट नेशन साथ में आ जाते हैं और फिर सोचते हैं, प्लान कर लेते हैं कि हम एक अपनी गवर्नमेंट बना लेंगे। होल्डिंग टुगेदर मतलब सबकी अपनी अपनी गवर्नमेंट होती है लेकिन वो होल्ड करके चलते हैं एक दूसरे को साथ में, जैसे इंडिया जैसे नेशन में होता है। कमिंग टुगेदर होता है आपके यूएसए यूके वाले में। तो इसमें डिफरेंस क्या है, कमिंग टुगेदर बनाई जाती है जब इंडिपेंडेंट स्टेट जो होते हैं एक साथ आके एक बिगर स्टेट बना लेते हैं, ठीक है, इसको हम होल्डिंग टुगेदर बोलते हैं। और are formed when large countries decide to divide into sub unit, या फिर एक बड़ी कंट्री छोटी छोटी सब यूनिट में डिवाइड भी हो जाए। कमिंग टुगेदर में ये होता है, in coming together the state government are strong, है ना। देखो इसके अंदर तो इंडिपेंडेंट नेशन साथ में आ जाते हैं uh, इस और बिगर यूनिट बनाते हैं। होल्डिंग टुगेदर में एक लार्ज कंट्री अपने अपने स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे देती है, ठीक है, और साथ में एक मेजर गवर्नमेंट भी बना लेती है पूरे नेशन को रूल करने के लिए। अपने अपनी सेपरेट गवर्नमेंट उनके अपने स्टेट के हिसाब से काम करती है और साथ में होकर चलती है। एक तो ये डिफरेंस। दूसरा आ जाता है कि कमिंग टुगेदर में क्या होता है, जो स्टेट गवर्नमेंट होती हैं वो काफ़ी स्ट्रांग होती हैं, है ना। और होल्डिंग टुगेदर में क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी जो बनाई जाती है सारे नेश सारे स्टेट के ऊपर एक गवर्नमेंट, वो ज़्यादा कंपैरेटिवली थोड़ी ज़्यादा स्ट्रांग होती है स्टेट गवर्नमेंट से, ठीक है। चलिए कमिंग कमिंग टुगेदर में क्या होता है, सभी गवर्नमेंट के पास इक्वल पावर होती है। होल्डिंग टुगेदर में क्या होता है कि किसी के पास थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल कमिंग टुगेदर का ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, होल्डिंग का इंडिया, स्पेन एंड बेल्जियम। चलिए आगे बढ़ते हैं। Why has federalism succeeded in India? क्यों सक्सीड हुआ इंडिया के अंदर फेडरलिज्म और कौन सी पॉलिसीज इंडिया के लिए अडॉप्ट की गई थी, इसका आपको एक्सप्लेनेशन देना है। तो फेडरलिज्म इंडिया के अंदर सक्सीड हुआ है क्योंकि हमारे पास डेमोक्रेटिक पॉलिसी है इंडिया के अंदर। ये पॉलिसी क्या करती है इंडिया के लिए, ऐसा स्मूथ फंक्शनिंग इन्होंने अडॉप्ट करी है फेडरल स्ट्रक्चर, जिसमें पावर को लेवल्स में, ऑर्गन्स में, स्टेट, सेंट्रल, लोकल में डिवाइड किया गया है, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी में डिवाइड किया गया है, जो सब अपने अपने एरियाज का ध्यान रखते हैं, ठीक है।
लिंग्विस्टिक स्टेट की बात कर लें, इंडिपेंडेंस के बाद क्या हुआ था, हमारे यहाँ की बाउंड्रीज लैंग्वेज के बेसिस पे कुछ बाउंड्रीज डिवाइड कर दी गई थी। जैसे पंजाबी बोलने वालों को पंजाब दे दिया। कुछ लीडर्स को लगा कि यार ये गलत हो जाएगा क्योंकि इससे लोग आज अपना सेपरेट नेशन डिमांड कर रहे हैं, मतलब सेपरेट स्टेट कर रहे हैं, कल को नेशन डिमांड करेंगे, है ना। लेकिन इससे फ़ायदा हुआ, क्या फ़ायदा हुआ कि उन डिफरेंट लैंग्वेज बोलने वालों को भी ये समझ में आया कि हमें इंडिया में इज्जत दी जा रही है, हमारी डिग्निटी, हमारी लैंग्वेज का ध्यान रख के हमें एक सेपरेट अलग स्टेट दे दिया। तो इससे क्या हुआ, हमारी डेमोक्रेसी में मजबूती आई, है ना। तो बाउंड्रीज जो थी बहुत सारे ओल्ड स्टेट की, उनको चेंज किया गया, नए स्टेट बनाए गए और कुछ स्टेट लैंग्वेज के बेसिस पे बनाए गए थे, ठीक है, जो कि काफ़ी मेजर टेस्ट था हमारी कंट्री के लिए, जो सक्सेसफुल भी हुआ था, ठीक है। दूसरा था लैंग्वेज पॉलिसी। हमारे यहाँ पे इंडिया के अंदर लैंग्वेज पॉलिसी आई थी जिसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला था हम किसी भी लैंग्वेज को नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाएंगे, ठीक है। लेकिन हिंदी, जब हिंदी की बात आई थी तो बहुत सारे लोग हिंदी बोलते थे, तो पहले हिंदी कंसिडर की गई थी लैंग्वेज बनाने के लिए ऑफिशियल, लेकिन उसके बाद और 21 अदर लैंग्वेज ऐसी थी जिनको हमने हमारी हिंदी के साथ जोड़ा गया, शेड्यूल लैंग्वेज जिनको हमने बोला था, उस इन लैंग्वेजेस में ऑफिशियल वर्क, एग्जाम, है ना, ये सारे कंडक्ट किए जा सकते थे, ठीक है। तो सारे लैंग्वेज वालों को इक्वल इंपॉर्टेंस मिली। सेंटर स्टेट रिलेशनशिप, ठीक है, तो ये बोला गया था कि हमारे पास सेंटर अलग, सेंटर गवर्नमेंट अलग होगी, स्टेट गवर्नमेंट अलग होगी, सेंटर स्टेट गवर्नमेंट अच्छे रिलेशन के साथ चलेगी तभी हमारी पूरी कंट्री अच्छे से वर्क कर पाएगी, ठीक है। तो सेंटर स्टेट रिलेशनशिप को रिकंस रिस्ट्रक्चर्ड किया गया था, जिससे फेडरलिज्म को अच्छे से स्ट्रेंथन मिली थी काम करने में, है ना, कि ऐसा नहीं हो सेंट्रल गवर्नमेंट अलग है और स्टेट गवर्नमेंट अलग है तो स्टेट गवर्नमेंट को वो दबाए कि भाई मानो सेंटर में बीजेपी आ गई, किसी स्टेट में कांग्रेस आ गई तो कांग्रेस को सप्रेस किया जा रहा है। नहीं, अगर सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट साथ मिलकर चलेगी तभी तो वो अपने अपने लेवल्स में अपने अपनी जगहों का काम बेटर तरीके से परफॉर्म कर पाएगी, ठीक है। चलिए, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, पावर को सेंटर स्टेट से लेकर लोकल को दे दिया था ताकि लोकल लेवल पे प्रॉब्लम रिजॉल्व हो पाए और लोकल जो सिटीज़, गांव वगैरह वो भी अच्छे से डेवलप हो पाए। जब वो अच्छे से डेवलप होंगे तभी तो नेशन का डेवलपमेंट होगा, ठीक है। तो यही बोला गया था, लोकल गवर्नमेंट को इम्प्रूव किया गया था। यहाँ होता है आपका चैप्टर फेडरलिज्म कंप्लीट और इसमें हमारे ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट कवर हो चुके हैं। I hope you guys like it. वाले हैं जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट के most expected questions. Gender, religion, caste में आपको जेंडर के बारे में, उस पर कास्ट और कम्युनलिज्म कैसे इम्पैक्ट करते हैं, जेंडर डिवीजन कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं ताकि हम इसके कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चंस को करते चले जाएं।
स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एमसीक्यू टाइप, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे जिसके अंदर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, जो मोस्ट प्रेफरेबल आंसर होगा हमें वो लगाना होता है। स्टार्ट करते हैं first, When people say that caste is a vote bank of one party, it usually means that caste को वोट बैंक की तरह इस्तेमाल करते हैं कुछ पॉलिटिकल पार्टी वाले, मतलब हम तुम्हारे धर्म के, हम तुम्हारी कास्ट के, हमें वोट दो, ठीक है। वैसे a large proportion of the voters from that caste does not vote for that party, तो इसका मतलब क्या होता है कि जो बहुत सारे लोग होंगे उस कास्ट के वो उसको वोट नहीं देंगे, ऑब्वियसली ये नहीं होगा। A large proportion of voters irrespective of caste vote for that party, भले ही उस कास्ट के नहीं हो बहुत सारे लोग, फिर भी वो क्या उस धर्म के इंसान को वोट देंगे क्या? ये सेंटेंस ये कहना चाहता है? नहीं, ऐसा भी नहीं कहना चाहता। A large proportion of the voters from that caste vote for that party, वो इसीलिए अपने धर्म का, अपनी कास्ट का नाम लेते हैं ताकि उनको वोट मिले। हाँ, that could be a reason. A large proportion of the voter from all the caste vote for that party. All the caste तो नहीं आएगा ना, वो अपनी कास्ट का नाम इसलिए ले रहे हैं कि उसकी कास्ट वाले उसको वोट दे, तो आंसर हो गया आपका सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following matters does not deal with family law? Family law क्या होते हैं? जो घरेलू मैटर होते हैं जिसके अंदर एक परिवार इम्पैक्ट होता है, ना कि सोसाइटी इम्पैक्ट होती है। तो क्या मैरिज होगा? हाँ, ऑब्वियसली घरेलू मैटर। अडॉप्शन, हाँ, किसी बच्चे को गोद लेना, सही है। इनहेरिटेंस मतलब कि प्रॉपर्टी वाले कि आ, ये प्रॉपर्टी किसको जाएगी, कौन वारिस है वो, तो ये सारे घरेलू मैटर जाते हैं। फाइनेंस ऐसा होता है जो कि बाहरी रूप से होता है, दूसरे लोगों के साथ होता है। घर में भी फाइनेंस के इश्यू होते हैं पर वो आपसी मैटर में हो जाते हैं, प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस वाले, ये फाइनेंस वाला होता है बाहर का मैटर, तो फाइनेंस वाला नहीं आएगा, डू नॉट में आएगा। डू नॉट वालों को ज़्यादा ध्यान रखिएगा अच्छे से, तो आंसर वुड बी डी। आगे बढ़ते हैं हम। Which of the following laws were enacted by the government of India in October 2005? October 2005 में कौन सा लॉ, लॉ मतलब ऐसी चीज़ जो कि एप्लीकेबल हो गई थी, तो ये हुआ था हमारा राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005। ये क्या था कि कोई भी पर्सन गवर्नमेंट के किसी भी काम के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकता है कि कहाँ बजट जा रहा है, ये डिसीजन कैसे लिया गया है, ठीक है। और गवर्नमेंट ये सारी इन्फॉर्मेशन वो डिपार्टमेंट पर्टिकुलरली जिस पे आप रिक्वेस्ट करेंगे इन्फॉर्मेशन की, वो आपको फिर इन्फॉर्मेशन देगा, ये आपका अधिकार है। लेकिन जो कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है बस वो शेयर नहीं की जाती। तो आंसर वुड बी डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम ये इमेज देखकर आपको बताना है कि this chair of chief minister designates his, क्या बता रही है। देखिए आप यहाँ ओम दिखेगा, यहाँ प्लस का साइन दिखेगा, यहाँ आपको सिख का साइन दिखेगा, यहाँ मतलब आपको सारे साइन दिख रहे हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई वाले। तो ये क्या दिखा रहा है? सेक्युलरिज्म, मतलब हर धर्म को इज्जत दी गई है इस कुर्सी के द्वारा जो कि चीफ मिनिस्टर की है, ठीक है। आंसर वुड बी बी। आगे बढ़ते हैं। असर्शन है अ कास्टिस्ट, जो कि एक पर्टिकुलर कास्ट को होता है ना, कट्टर कास्ट को मानने वाला, है ना, उसकी कास्ट को मानने वाला वैसा। A caste is a person who think that caste is the principal basis of community. Caste is ये मानता है कि कास्ट ही है जो है सब कुछ कम्युनिटी के अंदर। And all caste are equal and man made. तो ये वाला स्टेटमेंट तो सही है, सारी कास्ट क्या इक्वल मानी जाती है और मैन मेड होती हैं। हाँ ऑब्वियसली मैन मेड तो है पर इक्वल नहीं होती, तभी तो कास्टिज्म होता है, ऊंच नीच भेदभाव होता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा सी, ए इज तो ट्रू एंड are is false. चलिए आगे बढ़ते हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में। Suppose a politician seeks your vote on the religion ground. एक पॉलिटिशियन आपसे आके वोट माँगता है धर्म के आधार पर। Why his act considered against the norms of democracy? तो ये क्यों है अगेंस्ट डेमोक्रेसी के नॉर्म्स के? क्योंकि वो अपने धर्म के नाम पर समाज को बांट रहा है, ये मांग कर कि भैया हम सेम कास्ट के, हमें वोट दो, है ना, ठीक है। तो देख लेते हैं reason. His act is against the spirit of democracy as politician is not working as per the constitution. जो पॉलिटिशियन होगा वो समाज के हर ग्रुप के लोगों के लिए काम करता है, हर कास्ट के लोगों के काम करता है, तो उसका जो एक्ट है वो डेमोक्रेसी के स्पिरिट के अगेंस्ट होगा। उसने एक्सप्लॉइट किया है सोशल डिफरेंस को, उसने अब सोशल डिफरेंस दिखाया है कि देखो हम धर्म के आधार पे बटे हुए हैं। It may create social discard and may lead to social division. तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी कास्ट वाले भले उसको वोट दे देंगे, लेकिन अगर वो जीत गया तो बाकी का, कास्ट वाले सप्रेस फील करेंगे, दबा हुआ फील करेंगे। It also biased attitude and neglects his principle of equality. और उसने क्या किया है, इनइक्वालिटी लेके आया है, ठीक है। उसने एक चीज को, एक ग्रुप को उठाने के लिए, है ना, खुद की कास्ट को आगे रख के वोट ले रहा है ताकि वो बाकी ग्रुप्स को इग्नोर कर सके, तो इक्वालिटी वो नहीं ला रहा है। आगे बढ़ते हैं हम। डिफाइन अ फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट कौन होती हैं? A person who believes in equal right and opportunity. मतलब ये नहीं बोलती वो कि हमें ज़्यादा दो, फेमिनिस्ट ये बोलते हैं कि हमें इक्वल अपॉर्चुनिटीज दो, इक्वल राइट्स दो, जैसे आदमियों को भी मिल रहे हैं, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देख लेते हैं। कम्युनलिज्म को डिफाइन करना है और इसके थ्री फॉर्म्स आपको बताने हैं। तो कम्युनलिज्म क्या होता है? कम्युनलिज्म एक सिचुएशन होती है जहाँ पे एक रिलीजन को सुपीरियर माना जाता है बाकी अदर रिलीजन से, ठीक है। जहाँ पर एक रिलीजन की डिमांड को, ठीक है, एक रिलीजियस ग्रुप की डिमांड को are formed in opposition to another, उस डिमांड को रखते हुए एक ग्रुप बना लिया जाता है और दूसरों के दूसरे ग्रुप्स की डिमांड को एकदम इग्नोर कर दिया जाता है, ठीक है। And when the state power is use to establish domination, और उस चीज में स्टेट भी उनकी मदद करे उस रिलीजन की डोमिनेंस बिठाने में, जैसे कि श्रीलंका के अंदर हुआ था, सिन्हाला ग्रुप की डोमिनेंस बिठाई गई थी, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम कम्युनलिज्म, ठीक है। चलिए इसकी वेरियस फॉर्म देख लेते हैं। The most common expression of communalism is everyday belief, मतलब जो लोग डेली फॉलो करते हैं कल्चर बिलीफ को, वो कम्युनलिज्म हो जाता है एक तो। दूसरा, अगर कोई इंसान का कम्युनल माइंड है तो it leads to quest for political dominance of one's own religion. तो वो ये चाहेगा, क्योंकि हमारे डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा दबदबा रहता है, जिस जो पॉलिटिक्स में उसके पास सबसे ज़्यादा पावर, तो वो ये चाहेगा पॉलिटिकल पार्टी में भी हम लोगों की ही कास्ट रहे, जैसे सिनाला ने किया था, उन्हीं खुद की सिनाला लैंग्वेज बोलने वालों की ही गवर्नमेंट बना ली थी उन्होंने, ताकि उनका डोमिनेंस रहे, तमिल्स को मौका ही नहीं मिले तमिल खुद के लिए कुछ भी लॉज वगैरह बनाने का, ठीक है। Political mobilization on religion lines in another frequent form of communalism. This involves the use of sacred symbol, religious leader, emotional appeal and plan. जैसे हमने बोला कि वोट बैंक होता है कास्ट, तो इस तरीके से रिक्वेस्ट करना धर्म के आधार पे, डर पैदा करना कि तुमको तुम्हें अपना वो अल्लाह भगवान माफ़ नहीं करेगा अगर तुमने हमारे कास्ट के बारे के लोगों के बारे में नहीं सोचा, ऐसे सिंबल्स का इस्तेमाल करना, ठीक है, सिंबल्स का इस्तेमाल करना, डर पैदा करना, धर्म के आधार पे अपील करना, ये भी तीसरा फॉर्म होता है कम्युनलिज्म का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Secularism is not an ideology of some political party और person, but it is one of the foundation of our country. Secularism हमारी कंट्री के लिए फाउंडेशन है, क्योंकि सेक्युलरिज्म में हर धर्म को इज्जत दी जाती है, इक्वालिटी दी जाती है। आपको स्टेटमेंट को बताना है। तो ये जो आइडिया है constitute one of the foundation of our country, secularism एक पिलर है हमारी कंट्री का, क्योंकि सारे धर्मों को इक्वालिटी दी गई है तभी तो हमारी कंट्री अच्छे से वर्क कर पाए, क्योंकि हमारे यहाँ पे डाइवर्स धर्म हैं बहुत सारे, हम इंडिया की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो communalism should not be seen as a threat to some people in India, it threatens the very idea of very idea of India. तो कम्युनलिज्म सिर्फ एक ग्रुप को थ्रेटन नहीं करता, हमारे यहाँ पे तो बहुत सारे धर्म हैं, तो अगर कम्युनलिज्म आ गया तो सारे धर्मों को हिला देगा, मतलब इंडिया को की जो यूनिटी है उसको ही थ्रेटन कर देगा। A secular constitution like ours is necessary but not sufficient to combat communalism. हमारे यहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो सब धर्मों को इज्जत देता है वो ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन सफिशिएंट नहीं है कम्युनलिज्म को ख़त्म करने के लिए। तो communal prejudice and propaganda need to be need to be countered in everyday life and religion based mobilization need to be countered in the area of politics. तो कम्युनल जो कम्युनल चीज़ें होंगी ना उनको हमें डे टू डे लाइफ से ख़त्म करना होएगा। ऐसा नहीं है कि आपने एक कम्युनल कम्युनल माइंड को या कम्युनिटी को हटा दिया तो आपने सब ठीक कर लिया। आपको डे टू डे चेक रखना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि क्या रिलीजन के नाम पर तो कम्युनलिज्म सेटअप नहीं हो रहा है। जब ये डेली का चेक ऑन बैलेंस रखा जाएगा चीज़ों पे तभी कम्युनलिज्म को पूरी तरह हटाया जा सकता है। There is no official religion for the Indian state. हमारे यहाँ पे कोई भी एक रिलीजन को प्रायोरिटी नहीं दी जाती है और कॉन्स्टिट्यूशन हर इंडिविजुअल को और कम्युनिटी को फ्रीडम देती है कि वो कुछ भी अपने धर्म के बिलीफ को प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है, वो अपने रिलीजन के बारे में लोगों को बता सके, प्रीच कर सके। तो हमारे यहाँ पे ये फ्रीडम दे रखी है। The constitution prohibit discrimination, और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने धर्म के आधार पे ऊंच नीच भेदभाव को मना कर रखा है कि ये नहीं होना चाहिए और कोई कर रहा है तो उसे पनिश किया जाएगा। आगे चलते हैं। Explain five methods to raise the political representation of women in India. Women की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे बढ़ाई जाए, तो कैसे बढ़ानी जानी चाहिए वुमेन की? Can be improve by adopting a holistic approach. एक धार्मिक अप्रोच हमें अपनानी पड़ेगी, ठीक है, एक ऐसी अप्रोच जो कि प्रैक्टिकली भी पॉसिबल है। इसमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो जो औरतें हैं उनको पढ़ाओ, लिटरेसी रेट बढ़ाओ, ठीक है। उनको कैसे पढ़ाओगे, ज़रूरी ऐसा नहीं है कि औरतों को ज़बरदस्ती स्कूल में ले जाओ, उनके घर वालों को समझाना पड़ता है पहले तो। पहले जो पिता होते थे, जो पति होते थे, वही उनको पढ़ने नहीं जाने देते थे, ठीक है, क्योंकि उनको लगता था ये घर में काम करे, बाहर जाएंगे तो बिगड़ जाएंगी। प्रेजेंटली आज हमारी जो लिटरेसी रेट है वुमेन की वो 65% अप्रॉक्स है, compare to over 82% in man. Man की ज़्यादा है, वुमेन की अभी भी लिटरेसी रेट कम है। This would improve the political awareness among women. और अगर हम उनको ज़्यादा पढ़ाएंगे तो इससे जब वो पढ़ेंगी तभी तो वो अवेयरनेस ला पाएंगे आसपास की, और तभी उनको पॉलिटिकल अवेयरनेस भी आएंगी, ठीक है। Women constitute half of the humanity, their role in public life specially politics is minimal in most the society. हमारे वुमेन का रोल बहुत सारे सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा, स्पेशली घरेलू कामों में। तो अगर हमें वुमेन का, वुमेन की पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, तो अगर हम उनको पढ़ाएंगे, उनको अवेयरनेस देंगे और उनका पब्लिक लाइफ में अगर इन्वॉल्वमेंट हमें चाहिए तो हमें उनको पॉलिटिक्स के अंदर लाना ही पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं हम। The percentage of women is highly paid job. आज भी वुमेन को इतनी हाई सैलरी नहीं मिलती, लो वेजेस मिलते हैं किसी भी सैलरी के किसी भी ऑफिस के अंदर, क्योंकि लोगों को लगता है अरे ये तो औरत है, इसको तो घर के काम करना रहेगा, छुट्टियां ले लेगी, शादी हो जाएगी, ठीक है। तो at work places women are paid less, औरतों को कम पैसा दिया जाता है मैन के कंपैरिजन में, अगर वो सेम जॉब में है तब भी। When equal पे कम्स, और अगर इक्वल पे आएगा तब औरतों के हाथ में भी एक वो पैसा, एक वो पावर रहेंगे कि वो अपनी आवाज़ भी उठा सकें। हिंदू सक्सेशन एक्ट ऐसा बनाया गया था, उसको अमेंड किया गया था 2005 में, उसने डिस्क्रिमिनेटरी जेंडर प्रैक्टिस को रिमूव कर दिया था कि पहले क्या होता था, जो आ, घरेलू प्रॉपर्टी होती थी वो सिर्फ लड़कों के पास जाती थी। 2005 के बाद अब वो पिता की प्रॉपर्टी पे लड़कियों का भी अधिकार है, ठीक है। The daughters now have equal right, daughters के पास भी डॉटर्स के पास भी इक्वल राइट होगा इनहेरिटेंस का, जो उनके फादर के प्रॉपर्टी होंगी उस पर उनका भी अधिकार रहेगा। और this definitely has increase the political power of female, और इससे औरतों के पास पॉलिटिकल पावर इंक्रीज हुई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है the political representation of women had been very poor in Indian legislature. हमारे यहाँ पे लेजिस्लेचर में वुमेन का पार्टिसिपेशन काफ़ी कम है, और अगर हम कैबिनेट मिनिस्टर की बात करें वहाँ पे भी वुमेन मिनिस्टर्स काफ़ी ज़्यादा लो हैं। और पॉलिटिकल पार्टीज़ को वुमेन कैंडिडेट्स को आ, मौका देना चाहिए कि वो आगे आए और इलेक्शन लड़ सके, यूनियन मतलब सेंटर और स्टेट दोनों इलेक्शन में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को इसके अंदर इन्वॉल्व होना चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर फिर सब मानते हैं। एंड इसीलिए ही one third seat local government bodies के अंदर वुमेन कैंडिडेट के लिए रिजर्व की गई थी। तो जब वो लोकल लेवल पे आएंगी तो उनको एक हिम्मत मिलेगी, तभी जाके वो स्टेट और सेंट्रल लेवल पे जा पाएंगी। ठीक है, और इसकी वजह से वुमेन का रिप्रेजेंटेशन पंचायत और म्यूनिसिपैलिटी में बढ़ा है। और अब तक there is a need to enhance this to fifty percent. अभी तक वन थर्ड है, उसको भाई फिफ्टी परसेंट तक कर दो ताकि और औरतें आगे आए हैं। एक बिल होता है, बिल मतलब एक प्रपोजल होता है, वो भी रखा गया था कि जिसमें one third reservation Lok Sabha and state assembly में भी दी जानी थी वुमेन को, जो कि अभी पेंड जो कि अभी पेंडिंग चल रहा है। ठीक है, एंड पॉलिटिकल पार्टी अभी तक इस इशू पे, इस फाइनल रिजल्ट पे नहीं आ पाई है। ठीक है, ओके, तो यहाँ होता है आपका चैप्टर कंप्लीट। इसके अंदर जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट के आपके ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं एंड कॉन्सेप्ट्स के साथ। हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका आज चैप्टर पॉलिटिकल पार्टी। इसके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करने जा रहे हैं विद कॉन्सेप्ट्स। पॉलिटिकल पार्टीज में हमने देखा था पॉलिटिकल पार्टीज की क्यों ज़रूरत होती है डेमोक्रेसी में इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने के लिए, एंड किस तरह की पॉलिटिकल पार्टीज़ को रीजनल नेशनल पार्टीज़ बोला जाता है। इसके लिए स्टेट, इसके लिए इलेक्शन कमीशन काम करता है। फिर लोकल थर्ड टायर गवर्नमेंट जब आया था लोकल गवर्नमेंट, तो उसके लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन भी बनाया गया था। ये कुछ कॉन्सेप्ट थे इस चैप्टर के। स्टार्ट करते हैं हम पॉलिटिकल पार्टीज चैप्टर। इसके हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन से। First, which are the following countries has two party system? Two party system क्या होता है? जिसके अंदर दो ही पार्टी होती हैं, कभी ये पार्टी जीत जाएगी तो कभी ये पार्टी जीत जाएगी। इसका डिसएडवांटेज क्या होता है कि लोगों को ज़्यादा लीडर्स से रूल नहीं होना पड़ता, मतलब वही दोनों पार्टीज हैं, उनमें लिमिटेड ही लीडर्स होंगे, उनके पास लिमिटेड ही पॉलिसीज होगी, तो ज़्यादा डेवलपमेंट भी फिर ना नहीं हो सकता। इसके अलावा एक होता एक और होता है जो होता है वन पार्टी सिस्टम, जिसके अंदर चाइना में था चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, वही पार्टी के ही लीडर हमेशा रूल करते थे उन जगहों पर। और इंडिया जैसी डेमोक्रेटिक कंट्री में मल्टी पार्टी सिस्टम होता है, जहाँ पे बहुत सारी पार्टीज होती हैं, वहाँ पे उन सारी पार्टीज के बीच में इलेक्शंस होते हैं, नई नई पॉलिसीज आती हैं, नए नए लीडर्स आते हैं, तो ये सबसे बेस्ट फॉर्म होता है। ठीक है, तो टू पार्टी सिस्टम कहाँ पे था, जहाँ पे दो पार्टी थी, that is America, option is C. आगे बढ़ते हैं, Which of the following facilities offered by the Election Commission to a recognized political party? Election commission क्या काम करती है? जैसे क्लास का मॉनिटर करता है, क्लास का मॉनिटर क्लास का पूरा ध्यान रखता है। इलेक्शन कमीशन की ड्यूटी होती है वो इलेक्शन का सारा ध्यान रखती है, इलेक्शन सही तरीके से तो हो रहा है, फ्री एंड फेयर मैनर में तो हो रहा है, कोई थ्रेट तो नहीं कर रहा, कोई ब्राइबरी तो नहीं कर रहा, कोई ज़्यादा अमाउंट तो इन्वेस्ट नहीं कर रहा, ठीक है, चीटिंग तो नहीं हो रही, ये सारा काम इलेक्शन कमीशन का होता है। तो इलेक्शन कमीशन के ही पास पॉलिटिकल पार्टीज रजिस्टर्ड होती है, ठीक है, उन्हीं को जो रजिस्टर्ड हो जाती है उन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज को हम रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी कहते हैं। तो कौन सी फैसिलिटी दी जाती है इलेक्शन कमीशन के द्वारा जब पार्टी रिकॉग्नाइज हो जाती है? Party name, election fund, election symbol, manifesto. Party name जो भी नेम होता है वो तो पार्टी खुद का नाम तो खुद ही रखेगी ना, ठीक है। इलेक्शन फंड, फंड कभी भी इलेक्शन कमीशन नहीं देती, खुद को अरेंज करना पड़ता है या फिर थोड़ा बहुत स्टेट फंडिंग के लिए एक पॉलिटिकल रिफॉर्म के सजेशन दिया गया था कि भाई स्टेट ही फंड करे पॉलिटिकल पार्टीज को, ताकि सभी पार्टीज को बराबर अपने आप को प्रेजेंट करने का मौका मिले लोगों के सामने। और मैनिफेस्टो होता है कि जो पार्टीज की पॉलिसी होती हैं उन्हीं के आधार पर तो हम चुनेंगे कि हमें किस पार्टी को चुनना है। हाँ, जैसे कोई पार्टी एजुकेशन के सिस्टम में नई चीज़ें लाना चाहेगी, कोई पार्टी हो सकता है स्टेट वेलफेयर का काम करे, जैसे राजस्थान में चिरंजीवी योजना है जिसमें पाँच लाख तक का इलाज फ्री होता है। तो ये सब पॉलिसीज होती हैं, वो होता है मैनिफेस्टो। इलेक्शन कमीशन सिंबल को ऑफिशियली प्रेजेंट करता है, जैसे बीजेपी का कमल है, कांग्रेस का हैंड है, ये सारे सिंबल इलेक्शन कमीशन देते हैं। तो आंसर इज सी. नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is true? Democracy is equal to ruling parties. Democracy ruling party के बराबर है? नहीं, रूलिंग पार्टी तो बाद में आएगी ना जब वो जीतेगी। Democracy is not equal to political party, not equal. Democracy के अंदर इलेक्शन होता है और उसके लिए पॉलिटिकल पार्टी चाहिए होती है, तो ये भी नहीं होगा। Democracy is equal to political party, हाँ ये सही लग रहा है। Which opposing parties is equal to political party, ये तो बिल्कुल ही नहीं है। तो आंसर इज सी जो कि ट्रू है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। This cartoon drawn during the presidency of George Bush in USA suggest that. George Bush के टाइम पर यूएसए के अंदर ये हुआ था एक पिक्चर, मतलब कैसा वहाँ पे रूल चल रहा था, क्या हो रहा था, वो हमें इस इमेज के द्वारा पता चलता है। एक तो ये पता चल रहा है कि भाई वन पार्टी सिस्टम है, तो मतलब ये two party system is ignored, तो ये वाला तो हम बाद में देखेंगे क्योंकि वन पार्टी कंट्री यहाँ तो लिखा हुई हुआ है। इसके अलावा आपको और चीज़ें दिखेंगी, सीनेट, हाउस ऑफ प्रेसिडेंसी, ठीक है, और यहाँ पे फ्लैग दिखेगा कॉर्पोरेट अमेरिका। तो ये ना सारे नाम्स क्या हैं, नेम्स क्या हैं, ये वो नेम है जो कि कॉर्पोरेट अमेरिका को डिक्टेट कर रहे हैं कि जितने भी मेजर इंस्टीट्यूशन है कंट्री के अंदर। ठीक है, तो आंसर इज सी.
जो हमें अब देखो ये तो इग्नोर हो रहा है, लेकिन ज़्यादा क्या दिखाया जा रहा है हमें, सारे इंस्टीट्यूशन के नेम, तो ज़्यादा जो मोस्ट प्रेफरेबल होगा ना हमें वो लगाना होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, असर्शन एंड रीजन के अंदर हम चलेंगे। असर्शन है in political parties which form the government represent the majority of seats secured in the election to the house of people, house of people जो लोकसभा का होता है, at the centre and legislative assembly in the state. तो जो मेजॉरिटी पार्टी होती है वो ये दिखाती है कि भाई कितने लोकसभा राज्यसभा में लोगों जीते हैं, है ना, कितनी उनमें मेजॉरिटी आई है। और रीज़न है the election based on the majority vote system decide the result on the basis of relative majority of vote secured. तो जो इलेक्शन होता है वो ये दिखाता है कि कितने मेजॉरिटी ऑफ वोट पड़े हैं और उससे पॉलिटिकल पार्टी जीती है। तो असर्शन इंडिपेंडेंटली करेक्ट है, रीजन इंडिपेंडेंटली करेक्ट है, और यही इसका रीजन है, मेजॉरिटी होंगे तभी तो वो लोकसभा राज्यसभा के इलेक्शन जीतेंगे, ठीक है। तो आंसर is a. आगे बढ़ते हैं हम, स्टार्ट करते हैं हम very short type answer. Describe about the ideology and organisation of Bahujan Samaj Party. Bahujan Samaj Party के बारे में हमें इसमें बताना है। बीएसपी बनाई गई थी 1984 में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर इसका याद रखना है। किसकी लीडरशिप के अंदर? कांशीराम। इसमें से बच्चों एमसीक्यू आ सकते हैं, ठीक है, तो ये नेम और ईयर ध्यान रखिएगा। इसका एम क्या था कि that it seeks to represent and secure power for the Bahujan Samaj. Bahujan Samaj मतलब जो कि पिछड़े वर्ग के लोग थे, उनके लिए भी वो इक्वालिटी चाहते थे, ठीक है। इसके अंदर दलित आते थे, आदिवासी आते थे, ओबीसी मतलब अदर बैकवर्ड क्लासेस के लोग आते थे, और जो ऐसे लोग जो रिलीजन के नेम पर माइनॉरिटी में आते थे, ऐसे ग्रुप के लोगों के लिए वो इक्वालिटी चाहती थी बहुजन समाज पार्टी, ठीक है। Which three challenge do you feel are being faced by the political party in India? Political party को इंडिया के अंदर कौन से ऐसे तीन चैलेंजेस है जो फेस करने को मिलते हैं? वो आता है सबसे पहले इंटरनल डेमोक्रेसी का लैक होता है, मतलब पॉलिटिकल पार्टी के अंदर ही डेमोक्रेसी नहीं होती। मतलब डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? इलेक्शंस होना, है ना, फेयर चांस मिलना लोगों को आने, आगे आने देना। तो पार्टी के अंदर ही लोगों को फेयर चांस नहीं मिलता कि वो उभर के आए, लीडर बन सके, रिप्रेजेंटेटिव बन सके, ठीक है। चैलेंजेस ऑफ डायनेस्टिक सक्सेशन, मतलब अगर किसी के पेरेंट्स, है ना, कोई एक अच्छे ओहदे पर एक पॉलिटिकल पार्टी में, तो वो चाहता है उनके बच्चे, उनके रिलेटिव ही उस पद पे बने रहें, वो किसी और पर्सन को आगे नहीं आने देते। तो इससे जो डिजर्विंग कैंडिडेट होते हैं ना, वो भी नहीं आगे आ पाते। Growing role of muscle and money power, तो पार्टी को लगता है कि जिसके पास पैसा है या जिसके पास मसल पावर है, मतलब वो वहाँ का जाना माना बड़ा डॉन टाइप इंसान है, तो उसको अगर हम आगे खड़ा कर देंगे हमारा कैंडिडेट बना देंगे तो क्या होएगा कि पैसे और मसल के डर से लोग उसको वोट देंगे, तो इससे हमारी पार्टी जीत जाएगी। तो फिर इससे वही लोग आगे जा पाते हैं जो ताकतवर होते हैं या जिसके पास पैसा होता है। Often parties do not seem to offer meaningful choices to the voters. और कई बार पार्टीज वही सेम लीडर्स को बार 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 खड़ा करती हैं, ठीक है, नए लीडर्स को आगे नहीं आने देती, तो वोटर्स के पास ज़्यादा चॉइसेस नहीं बचती हैं अपने लीडर को चुनने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, describe the three components. Components ध्यान रखना है ना, कंपोनेंट्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टी क्या होते हैं ये? पहला लीडर, एक्टिव मेंबर और फॉलोवर्स। इसको याद रखने की ट्रिक है फॉल, साड़ी के फॉल सा वैसा, ठीक है। तो लीडर कौन होते हैं? जैसे अभी है बीजेपी के लीडर नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। फिर होते हैं एक्टिव मेंबर जो उस पार्टी के लिए एक्टिवली वर्क करते हैं, जैसे अमित शाह, योगी जी, है ना, ये सारे हो गए एक्टिव मेंबर। और फॉलोअर्स कौन होते हैं? जो हम लोग सिटीजन होते हैं जो बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं वो हो जाते हैं फॉलोअर्स। तो ये तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, तभी एक पॉलिटिकल पार्टी बनती है या उभरती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम शॉर्ट आंसर टाइप में। Political parties have become omnipresent in democracy all over the world. Explain the statement with example. तो हम देखते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं ना, उनकी हमें ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि वो ऐसे फंक्शंस करती हैं जो कि हम डेमोक्रेसी के अंदर कंपलसरी हैं। क्या होते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी क्या करती हैं कि इलेक्शन के अंदर कॉन्टेस्ट करती हैं। पॉलिटिकल पार्टीज होंगी तभी इलेक्शन होंगे, जो जीतेगा फिर वही गवर्नमेंट बनाएगा और वही बाकी सिटीजन के लिए डिसीजन लेगा, मतलब पूरी कंट्री के लिए डिसीजन लेगा, गवर्न करेगा, ठीक है। वो पॉलिटिकल पार्टीज अपनी पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को आगे रखती हैं, जैसे कि कोई चाहेगा कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट सेटअप की जाए, कोई चाहेगा एजुकेशन सिस्टम में चेंजेस किए जाएं, कोई चाहेगा कि रेलवे ब्रिजेस बनाए जाएं, कोई एक स्टेट के लिए वेलफेयर स्कीम्स रखेगा। तो ये सारी पॉलिसीज़ होती हैं, उनके आधार पर ही हम चुनते हैं कि हमें कौन सी पार्टी चाहिए, ठीक है। They play a decisive role in making laws that affect each of us. तो जो जीतता है वही गवर्नमेंट बनाता है और वही बनाते हैं लॉज जो आगे हमारी लाइफ को इम्पैक्ट करवाते हैं, ठीक है। चलिए फिर आता है जो पॉलिटिकल पार्टी जीतेगी वही गवर्नमेंट बनाएगी और गवर्नमेंट को चलाएगी, उस उसी पर डिपेंड रहता है पूरी कंट्री का work. They play the role of opposition to the ruling party. अब एक पार्टी जीती, दूसरी पार्टी हारी होंगी, है ना, तो जो हारी है ना वो प्रेशर बनाती है जीती हुई पार्टी पे कि देखो तुमने ये पॉलिसीज बोली थी, अब तुम जीत गए तो अब तुम ये पॉलिसीज करो, पीछे मत हटो अपने काम से। तो दूसरी पार्टी रूलिंग पार्टी पे प्रेशर बनाने का भी काम करती है, मतलब हारी हुई पार्टी के पास भी पावर्स होती हैं, ठीक है। दे शेप पब्लिक ओपिनियन, है ना, पब्लिक ओपिनियन को शेप करती है, मतलब क्या हुआ, जैसे मुझे चाहिए कि मेरी सोसाइटी में बहुत ही गंदगी रहती है तो कचरे का डिब्बा लगवाओ। मुझे चाहिए कि मेरे सोसाइटी के अंदर जानवर फिट रहें तो उनके खाने की व्यवस्था कराओ, है ना, और उनका स्टरलाइजेशन करवाओ। ये सारी ड्यूटी होती है गवर्नमेंट की, ठीक है। तो मेरी ये ओपिनियन है। अब मैं जिनको वोट दे रही हूँ, मेरे मैंने उनको पहले ही बोली थी कि ये हम लोगों की, हमारी सोसाइटी की डिमांड है। Let's suppose हमारे वार्ड पार्षद है, अब वार्ड पार्षद जीता तो हम उनको बोलेंगे आपने हमारी डिमांड सुनी थी, अब वो डिमांड पूरी करवाओ, क्योंकि वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो आगे हमारी डिमांड को फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो जो जीते हुए लीडर्स होते हैं, पॉलिटिकल पार्टी होती है, वो हमारी ओपिनियन को शेप देगी। अब इसका मतलब ये होता है, ठीक है। They provide they provide people, यहाँ पे गैप है, they provide people access to government machinery and welfare schemes implemented by the government. ये लोगों को जो गवर्नमेंट स्कीम्स होती हैं ना, उन तक पहुंचने का एक्सेस देती हैं। जैसे गवर्नमेंट कोई भी स्कीम चला रही है तो कुछ लोगों को नहीं पता होती, पॉलिटिकल पार्टीज उनको अवेयर करती हैं कि देखो ये पॉलिटिकल ये आपकी वेलफेयर स्कीम चल रही है, इनका फ़ायदा उठाओ, है ना, ये आप लोगों के हित के लिए ही बनाई गई हैं जो गवर्नमेंट ने इम्प्लीमेंट की है, ठीक है। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। How do money and muscle power play an important role in election? Money and muscle power का क्या रोल होता है इलेक्शन के अंदर? तो क्या होता है जनरली जिसके पास पैसा होता है या डॉन टाइप होता है तो पॉलिटिकल पार्टीज को लगता है इसको अगर हम खड़ा कर देंगे तो ये अपने मनी एंड मसल के पावर पे हमारे लिए वोट ले आएगा, ठीक है। तो party stand to nominate, party उसी कैंडिडेट को नॉमिनेट कर देती है जिसके पास एक लार्ज अमाउंट ऑफ मनी होता है या वो अपने दम से वो मनी अरेंज कर सकता है, ठीक है, ताकि वो जितना अपनी पार्टी का एडवर्टीजमेंट करेंगे, लोगों को ब्राइब करेंगे, उन पार्टी को वोट मिलेगा और वो जीत जाएंगे। Rich people and company who give funds to party tend to have influence on the policies and decision of the party. और जो लोग ऐसे अमीर लोग, कंपनीज पार्टी को इलेक्शन के लिए फंड करती हैं, वो उनकी पॉलिसीज और डिसीजन में इन्वॉल्वमेंट ले लेती हैं ताकि जब वो जीतें तो इन लोगों की इच्छा के अनुसार उस पॉलिसीज़ और प्रोग्राम में थोड़े बहुत चेंजेस आ सके। और कुछ केसेस में पार्टी सपोर्ट करती है क्रिमिनल्स को, डॉन टाइप लोगों को, ताकि उनके दम से वो लोग इलेक्शन को जीत पाएँ। Democrats all over the world are worried over the increasing role of rich people and big company in democratic politics. और ऐसे जो लोग हर हमारे डेमोक्रेसी के बारे में सोचते हैं उनको ये डर है कि ये जो मसल और मनी पावर है इससे डेमोक्रेसी ज़्यादा करप्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए, what do you understand by the bi party system? इसका एक बाई पार्टी सिस्टम बताना है और उसका एक मेरिट और डीमेरिट बताना है। बाई पार्टी सिस्टम क्या होता है, कुछ कंट्रीज के अंदर जो पावर होती है ना वो दो मेन पार्टीज के बीच में ही चेंज होती रहती है, कभी एक पार्टी जीत जाएगी कभी दूसरी पार्टी जीत जाएगी, ठीक है। इसको हम टू पार्टी सिस्टम या बाई पार्टी सिस्टम कहते हैं। इस सिस्टम के अंदर जो गवर्नमेंट होती है ना, इस फॉर्म बाय वन पार्टी, और एक पार्टी जीतती है और दूसरी पार्टी अपोजिशन का काम करती है, मतलब जो जीती हुई पार्टी पे प्रेशर डालने का काम करती है कि अब अपनी पॉलिसीज करो, फॉलो करो, अपने कामों को अच्छे से परफॉर्म करो, ठीक है।
तो इसका मेरिट क्या है, इस सिस्टम के अंदर स्टेबिलिटी होती है कि भाई देखो या तो वो गवर्नमेंट आएगी या वो गवर्नमेंट आएगी, इससे ज़्यादा कुछ भी अनस्टेबिलिटी नहीं होएगी। तो इस सिस्टम के अंदर स्टेबिलिटी देती है government as no coalition is there. Coalition government मतलब दो तीन पार्टियों का मिक्सचर। देखो अलायंस और कोलिशन समझो, अलायंस होती है जब इलेक्शन होने के पहले एक दो पार्टी साथ में आ जाती है कि हम साथ में अगर हम जीतते हैं तो साथ में गवर्न करेंगे, ठीक है, और जैसे ही वो जीत जाते हैं तो उसको हम कोलिशन गवर्नमेंट कह देते हैं। तो जब यहाँ पे पार्टीज ही दो हैं तो कैसे कोलिशन हो सकता है, तो कोलिशन गवर्नमेंट का काम इसमें नहीं होता है, यानी कि कंफ्यूजन नहीं होती कि कौन सी पार्टी लीड कर रही है, किसके पॉलिसीज आ रही हैं, ठीक है। डीमेरिट क्या होता है कि केवल इसमें दो ही पार्टी रहती हैं, या तो ये पार्टी या ये पार्टी, तो लिमिटेड पॉलिसीज और प्रोग्राम ऑफर करेंगी वो, लिमिटेड लीडर्स ऑफर करेंगे आपको वो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। Modern democracy can not exist without political party. Modern democracy के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज का होना मस्ट है, इसको एग्जामिन करना है। In all the democracy citizen have right but should be able to claim these rights. Rights तो होते हैं हमारे पास, ठीक है, तो जब इलेक्टिकल पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं हमारे पास राइट टू वोट होता है, हम चुनते हैं, ठीक है, तो बिकम द रूलिंग पार्टी, जिनको हम चुन, चुनते हैं वही रूलिंग पार्टी बन जाती है। और फिर उसके बाद then they give these right to citizen legally and practically. तो फिर इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज के आधार पे ये डिसीजन लेते हैं, लॉज बनते हैं और फिर हमारे पास वही राइट्स आते हैं जो लॉज ये पॉलिटिकल पार्टीज बनाती हैं। सारे डेमोक्रेसी के अंदर पीपल नीड गुड गवर्नेंस, लोगों को ऐसे रूलर्स चाहिए जो अच्छे से उनको गवर्न करें। For this we need political parties. तो इसके लिए हमें चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टीज हों और वो अपने अच्छे लीडर्स को सामने खड़ा करें जिनको हम वोट दे पाएँ और हमारे रिप्रेजेंटेटिव के बिहाफ पे चुन पाएँ, ठीक है। Third, the society needs rapid development. This work is done by political party. अगर डेवलपमेंट चाहिए तो हमें पॉलिटिकल पार्टीज चाहिए, क्योंकि political party shape public opinion, तो हम चाहेंगे डेवलपमेंट तो उसको पॉलिटिकल पार्टी ही पूरा करवा पाएंगी। They can introduce many new policies and program, और यही पॉलिटिकल पार्टीज नए पॉलिसीज एंड प्रोग्राम को इंट्रोड्यूस करती है हम लोगों के वेलफेयर के लिए, ठीक है। The opposition political party also play a vital role. तो जो हारी हुई पार्टी होती है वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जीती हुई पार्टी पे प्रेशर डाल के कि भाई तुम्हें जिताया है तुम काम करो, नहीं तो अगले इलेक्शन में तुम्हें हरा कर मेरे को चुन लेंगे ये लोग, है ना, ठीक है। चलो, if there was no political party, अगर कोई एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं होगी तो क्या होएगा, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट होंगे। जैसे मेरे को जिता दिया, मेरे पास कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, तो अब मैंने बोला मैं ये ये सारे काम करवाऊंगी, और फिर उसके बाद हाँ ठीक है करवा दूंगी, आलस आ गया मेरे को, नहीं मन कर रहा अभी करवाने का, तो क्या होगा, मेरे पे प्रेशर डालने के लिए कोई नहीं होगा। लेकिन अगर मेरे पास एक पॉलिटिकल पार्टी होगी तो बाकी लोग प्रेशर डालेंगे मुझ पर कि तू काम कर, तू लीडर है, तेरे को जितवाया है, अगर तू काम नहीं करेगी तो नेक्स्ट इलेक्शन में हमारी पार्टी को ये लोग नहीं चुनेंगे। तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट में आप अगर वो होगा तो आप उसको रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते, ना ही वो सुनेगा, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी में सब लोग उस पर प्रेशर डालने लग जाएंगे। इसलिए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट होना फ़ायदेमंद नहीं होता, पॉलिटिकल पार्टी होना फ़ायदेमंद होता है। The rise of political parties is directly linked to the emergence of representative democracy. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है एमसीक्यू के लिए भी कि पॉलिटिकल पार्टीज का राइज हो रहा है, है ना, और ये डायरेक्टली लिंक है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, ऐसे डेमोक्रेसी जिसमें हम लोगों को हमारा रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज है तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी है, ठीक है। Large society need a way to bring various representatives together so that a responsible government could be formed, ठीक है। तो क्या होएगा, अगर हमें बड़ी सोसाइटी को गवर्नमेंट करना है तो गवर्न करना है तो हमें रिप्रेजेंटेटिव्स जिनको हम चुन रहे हैं उन सबको साथ आने की ज़रूरत है और लोगों के हित के लिए काम करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। इसलिए मॉडर्न डेमोक्रेसी के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ का होना ज़रूरी है। यहाँ होता है आपका political parties chapter complete with all the important concept. Start करने वाले हैं हमारा outcome of democracy. Outcome of democracy में हमने ये देखा था कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो बहुत ही बेटर होती है बाकी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से। और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होती हैं, जैसे एब्सोल्यूट मोनार्की जिसमें राजा का पूरा राज होता है, मनमानी होती है। दूसरा होता है मोनार्की जिसमें राजा कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रहकर काम करता है। तीसरा होता है डिक्टेटरशिप, जहाँ पर एक डिक्टेटर होता है जो कि सब पर राज करता है, मनमानी करता है, अपने अंडर ही लॉ, अपने अंडर ही रूल्स एंड रेगुलेशन जो उसकी इच्छा होती है वो बनाता है, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक क्या होती है वो हमने देख लिया, क्यों बेटर होती है, बेस्ट नहीं होती है। क्यों नहीं होती? क्योंकि डेमोक्रेसी में भी कुछ ना कुछ डीमेरिट्स, कुछ ना कुछ लूपहोल्स होते ही हैं। तो हम इस चैप्टर में देखेंगे कि डेमोक्रेसी की क्या आउटकम्स होती है। जैसे आप पढ़ाई करोगे तो उसकी आउटकम क्या होगी कि एग्जाम में आपका अच्छा रिजल्ट आएगा। तो डेमोक्रेसी है तो क्या आउटकम मिलेगी आपको, किस तरह की फ्रीडम, किस तरह के राइट्स मिलेंगे, उससे आपकी इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, कितनी डेवलपमेंट होगी, ये सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर में देखी थी। तो स्टार्ट करते हैं हम most important question outcome of democracy के। इसके में हम सबसे पहले एमसीक्यू टाइप करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें आपको जो मोस्ट प्रेफरेबल आंसर होता है वो लगाना होता है। स्टार्ट करते हैं हम मॉडर्न डेमोक्रेसी, मतलब जो आज के डेमोक्रेटिक कंट्री है उनके बारे में हम देख रहे हैं कि जो मॉडर्न डेमोक्रेसी होती है ना वो मेंटेन करती है चेक्स एंड बैलेंसेस का सिस्टम। बच्चों इसमें से ये क्वेश्चन भी आ सकता है आप लोगों के, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what is checks and balance system. एक क्वेश्चन तो ये आ सकता है। दूसरा आ सकता है आपके इससे क्वेश्चन कि हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर क्या होता है, ठीक है। इसमें से सेम, मतलब लाइक ये दोनों क्वेश्चन का आंसर सेम ही है, चेक्स एंड बैलेंस सिस्टम क्या होता है या फिर हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर क्या होता है। तो जब हमारी गवर्नमेंट में हमने पढ़ा था लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट या फिर पावर शेयरिंग चैप्टर में कि पावर शेयर होती है, है ना। पावर शेयरिंग चैप्टर क्यों बता रही हूँ, क्योंकि रिलेट होते हैं। हमने क्या पढ़ा था कि पावर शेयर होती है तो गवर्नमेंट अच्छे से वर्क करती है, तो वो किस फॉर्म में होता है, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में पावर शेयर होती है, ठीक है। तो पावर किस में शेयर हो रही है, तीन ऑर्गन्स के बीच में, ठीक है। ऑर्गन जैसे हमारी बॉडी के हाथ पैर मुंह ये सब ऑर्गन है, तो वैसे ही जो ऑर्गन होते हैं वो सेम लेवल पे होते हैं। तो जो हमारी गवर्नमेंट के ऑर्गन होते हैं वो भी सेम लेवल पे होंगे। तो तीन ऑर्गन्स होते हैं, लेजिस्लेचर जो लॉ बनाती है, एग्जीक्यूटिव जो उन लॉज को एग्जीक्यूट करवाती है, थर्ड जुडिशरी की अगर उन लॉज का वायलेशन होता है, आपके साथ कुछ गलत होता है, तो जुडिशरी आपको न्याय दिलवाने का काम करती है, ठीक है। तो हमने यही देखा था ऑर्गन्स में डिस्ट्रीब्यूट होती है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, और इसको हम चेक्स एंड बैलेंस क्यों बोलते हैं, क्योंकि तीनों लेवल पे जो ऑर्गन्स होते हैं ना, ये एक दूसरे पे ध्यान रखते हैं कि भाई कोई अपनी पावर का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहा, तो इसीलिए इसको चेक्स एंड बैलेंस भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, अभी मैं समझाई हूँ, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी इसका आंसर हो जाता है, जिसके अंदर पावर इन तीन ऑर्गन्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होती है, अपने अपने ज्यूरिडिक्शन, अपने अपने एरिया में ये ऑर्गन्स काम करते हैं एंड तीनों एक दूसरे पर नज़र भी रखते हैं। तो आंसर will be B. आगे बढ़ते हैं हम, in which area does democracy fail. Fail मतलब यहाँ आ जाएंगे आपके डीमेरिट की बात, ठीक है। किसमें डेमोक्रेसी फेल होती है, to achieve the same result in dictatorship. तो इसी चैप्टर में हमने एक टेबल थी, डेटा टेबल थी, उसमें हमने ये देखा था कि जहां पर भी डिक्टोरियल रिजाइम होगी, जहां डिक्टेटरशिप होती है, वो ज़्यादा बेटर होती हैं इकोनॉमिक स्टेबिलिटी में। क्यों होती हैं? क्योंकि डेमोक्रेसी के अंदर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम नहीं होता, मतलब कि इनकम जो होगी ना वो सब में इक्वली डिवाइड नहीं होती। जैसे एक कंपनी का मैनेजर है, लेट्स सपोज डायरेक्टर है, है ना, जैसे अंबानी की कंपनी हो गई, तो सौ मान लो कि हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट हुआ, तो हंड्रेड में से सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट तो जो डायरेक्टर है अंबानी है वही रख लेंगे, फिर जो उस कंपनी का मैनेजर होगा फोर्टी परसेंट जाएगा उसके पास, ठीक है। इस फोर्टी में से थर्टी परसेंट भी यही रख लेगा और बाकी का टेन परसेंट देगा अपने नीचे के एम्प्लॉयज़ को। अब एम्प्लॉयज़ तो बहुत सारे हैं, उन एम्प्लॉयज़ में ये टेन परसेंट का one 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 percent पहुंचेगा और कुछ के पास तो पहुंचेगा भी नहीं। तो ये हो गया इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। कैसे भी इनकम डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, लेकिन डिक्टेटरशिप में ऐसा नहीं होता। डिक्टेटरशिप में क्या होता है, डिक्टेटर अपने पास पचास परसेंट रखेगा और पचास परसेंट सबको बांट देगा। तो वहाँ पे अमीर और गरीब के बीच में इतना डिफरेंस नहीं होता, सारे ही या तो अच्छे लेवल पे कमा रहे होंगे या सारे ही नहीं कमा रहे होंगे। लेकिन हमारे यहाँ पे कोई ज़्यादा अमीर है, कोई बहुत ज़्यादा गरीब है, ठीक है, वो डेमोक्रेसी में होता है। तो किसमें बेटर होती है डेमोक्रेसी, किसमें फेल कर जाती है? इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। तो हमें अब ये पिक्चर पढ़नी है, ये पिक्चर से हमें बताना है कि क्या शो कर रही है ये पिक्चर। तो देखो यहाँ पे एक आदमी बैठा है डेमोक्रेसी के पत्थर के ऊपर, तो मतलब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट चला रहा है। अब उसके ऊपर बहुत सारे दूसरे पत्थर भी आके इनको लग रहे हैं। कौन से पत्थर है? वही स्टूडेंट की डिमांड है, सेपरेट स्टेट की डिमांड है, ठीक है, बॉर्डर का डिस्प्यूट है, बहुत सारे इस तरीके के अलग अलग डिमांड्स के पत्थर उस इंसान पे आकर लग रहे हैं जो कि डेमोक्रेसी के पत्थर पे बैठा है। मतलब इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने के बावजूद भी और डिमांड्स आती हैं इसके पास, है ना। तो क्या है सेपरेट स्टेट की डिमांड? कई लोग करते हैं कि भाई हमें सेपरेट स्टेट दो, हमारे लैंग्वेज के बेसिस पर दो, हमारी मेजॉरिटी ज़्यादा है यहाँ पे, दूसरे लोगों को हटा दो, ठीक है। Democratic government territorial issues face करती हैं, जैसे कि हम स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करेंगे, हम इन लोगों के साथ ये लैंड शेयर नहीं करेंगे, जैसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग अलग हुए इसी रीज़न की वजह से, किसी को चाहिए उनकी लैंड बाउंड्री थोड़ी बड़ी हो जाए, है ना। Democratic government is coping with multiple pressure through accommodation. भाई और बहुत सारे प्रेशर आते हैं, जैसे अलग अलग लैंग्वेज, अलग अलग बिलीफ के लोगों को साथ में लेकर चलना, सबके डिमांड को प्रायोरिटी देकर चलना, है ना, ये सारी चीज़ें डेमोक्रेसी के अंदर होती हैं। तो और लास्ट है ऑल ऑफ दिस. तो सारे पत्थर जितने हमने ऑप्शंस पढ़े, सारे पत्थर आके इनको डेमोक्रेसी को लग रहे हैं ना, तो आंसर होगा डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the incorrect option. Incorrect option बताना है आपको। आ, ये देखो डेमोक्रेसी लिख रहा है तो डेमोक्रेसी के के पॉइंट में ही है। Democracy enhances the dignity of individual. अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में आपके साथ आपके मान सम्मान को ठेस पहुंच रही है, ठीक है, तो क्या होता है, आप जाकर उसकी कंप्लेन कर सकते हो, आपके साथ कोई गाली गलौज मारा पीटी करता है तो पुलिस स्टेशन जा सकते हो, कोर्ट जा सकते हो, तो डेमोक्रेसी आपकी डिग्निटी को बचाता है, तो ये तो करेक्ट है। Second, it provides a method for resolve conflict. अगर झगड़े हो जाते हैं तो आप कोर्ट में जा सकते हो, तो ये भी ऑप्शन करेक्ट है। It improves the quality of decision making. Democracy में बहुत सारे लेवल्स होते हैं, हर लेवल पे एक डिसीजन लेने के बाद डिस्कशन होता है, तो क्या ये क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव करती है? हाँ, ये भी करेक्ट है। Allow room to correct, allow room to make more mistake, और गलतियां करने के लिए जगह बनाती है, नहीं, अपनी गलतियों को करेक्ट करने के लिए जगह बनाती है, तो ये हो गया आपका गलत ऑप्शन। अगर ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि डेमोक्रेसी के मेरिट्स बताओ, तो ये तीनों मेरिट्स आप डेमोक्रेसी के अंदर लिख सकते हो उसके मेरिट्स में, ठीक है। इससे भी क्वेश्चन आ जाता है। हम लोग एक क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, दो तीन कॉन्सेप्ट क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो answer would be D.
Allow room to make more mistake, यहाँ पे ऑप्शन आपका जो डी है वो ही आएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। असर्शन एंड रीजन, इसके बीच में आप बिकॉज लगा के देखना होता है, ये एक ट्रिक हो जाती है। असर्शन देखो करेक्ट है तो आगे बढ़ो, फॉल्स हुआ तो आपको यहीं रुक जाना है, आंसर खत्म हो जाएगा क्वेश्चन। रीजन पढ़ो, गलत है तो यहीं खत्म, अगर सही है तो चेक करना है क्या ये रीजन असर्शन का है या नहीं। तो असर्शन है डेमोक्रेटिक रिफॉर्म, रिफॉर्म मतलब चेंजेस है ना, अच्छे changes. Democratic reform to be brought about principally through political practice. Democratic democratic government के अंदर जो चेंजेस आते हैं वो पॉलिटिकल प्रैक्टिस के द्वारा ही आ सकते हैं क्या, या कोई और तरीके भी हो सकते हैं। ठीक है, ये हम आगे देख लेते हैं। Any proposal for political reform should think only about what a good solution but not care about who will implement it and how. तो जब डेमोक्रेटिक रिफॉर्म आते हैं ना तो हमें भी पता है पॉलिटिकल पार्टीज जो जीतती हैं वही बैठती हैं आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली पार्लियामेंट्स के अंदर, जहाँ पे लॉ बनते हैं और वहीं से आप कुछ भी रिफॉर्म ला सकते हो। तो ये तो करेक्ट है। दूसरा बोला है कि अगर हमें कोई भी चेंज लाना है तो उसका प्रपोजल रखो आप, ठीक है, बट ये टेंशन मत लो कि कौन उसको इम्प्लीमेंट करेगा, तो ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ पे हर चीज़ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में कुछ भी चेंजेस लाने का एक प्रोसीजर होता है, तो ये गलत हो जाता है। तो A is true and R is false. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वेरी शॉर्ट टाइप आंसर में explain three weaknesses of democracy. Weaknesses मतलब लूप होल्स या डीमेरिट्स भी हम इसे बोल सकते हैं। ठीक है, डीमेरिट्स। चलो, डेमोक्रेसी के अंदर ज़्यादा टाइम लगता है डिसीजन मेकिंग में, क्योंकि बहुत लेवल्स रहते हैं जहाँ पर डिस्कशन होता है। डिसीजन अच्छा होता है लेकिन इट टेक्स मोर टाइम और मोर डिले। ठीक है, democracy falls short of election that provide a fair chance to everyone and subjective every decision of public debate. अब इन्होंने बोला है कि इलेक्शन के अंदर थोड़ी कमी रह जाती है। क्यों रह जाती है? क्योंकि क्या होता है कि कई बार वही पॉलिटिकल पार्टीज सामने आती है जिनका ऑलरेडी नाम चला आ रहा है, और उन पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर भी वही लोग ऊपर जाते हैं जिनके पास मसल पावर या मनी पावर होती है, या फिर वो ऑलरेडी उस पार्टी लीडर के कुछ संबंधी रहते हैं। ठीक है, तो ये एक लूप हॉल बहुत बड़ा है जो हम लोगों को, जो नॉर्मल सिटीजन है ना इंडिया के, है ना, कंट्री के, उन पे इम्पैक्ट डालता है। ठीक है, the routine tales of corruption are enough to convince that democracy are not free of evil. तो क्या बोला है, करप्शन कैसे होता है? अभी मैंने बताया कि डेमोक्रेसी के अंदर वो ऊपर जाता है जिसके पास पैसा होता है। क्यों होता है? क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी के बाकी लोगों को लगता है कि यार इसके पास पैसा है, ये कैसे भी करके वोट तो ले ही आएगा हमारी पार्टी के लिए, तो इसको आगे खड़ा करते हैं ताकि हमारी पार्टी जीत जाए। और फिर उसके बाद जीतने के बाद जो भी पैसा आता है, जो उनको लोगों के कामों के हितों के काम करने के लिए पैसा मिलता है, वो पैसा वो अपनी जेब में रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ से करप्शन होता है। आगे बढ़ते हैं, what is meant by transparency.
ट्रांसपेरेंसी मतलब क्या होता है? ट्रांसपेरेंट होना, सब चीज़ें पता होना। तो इसका मतलब क्या है? To examine the process of decision making, कि हमारी सरकार ने हमारे लिए क्या डिसीजन लिया है, कैसे लिया है, क्या इसका प्रोसीजर था, है ना। तो क्या प्रोसेस था, कहाँ हमारा बजट जा रहा है, कहाँ पे हमारे पैसे लग रहे हैं, सारी चीज़ें जानने का हमारे पास राइट है, उस, उस डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस जानने का राइट है, इसी को हम ट्रांसपेरेंसी कहते हैं। लेकिन क्या हमारी सरकार हमारे साथ ट्रांसपेरेंसी रखती है? तो आंसर is no. इसी के लिए right to information act RTI 2005 बनाया गया था कि आप लोग आरटीआई लगाकर गवर्नमेंट के जो भी प्रोसीजर हैं कामों के उनको जान सके कैसा काम कर रही है सरकार, एंड सरकार को जो डिपार्टमेंट है उनको आपको बताना ही पड़ेगा कॉन्फिडेंशियल कामों के अलावा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम शॉर्ट आंसर टाइप में। What are the two condition to accommodate social diversity and democracy? मतलब जो अलग-अलग लैंग्वेज, अलग-अलग कल्चर, बिलीफ के लोग हैं उनको साथ में रखने की डेमोक्रेसी के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो हमें बतानी है, और उसका एक एक्सेप्शन भी बताना है। ठीक है, it is necessary to understand that democracy is not simply ruled by the majority. Democracy के अंदर मेजॉरिटी का तो रूल होता है, मतलब जिसको major number of people vote करेंगे वही पार्टी जीतेगी, ये तो होता है। The majority always needs to work with the minority, लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं होता कि अगर एक number of people majority caste के ज़्यादा हैं तो वो जिसको वोट देंगे वही जीतेगा, ऐसा नहीं होता। माइनॉरिटी के वोट का भी उतना ही वैल्यू है, वन वोट वन वैल्यू, सबके वोट का वन वैल्यू है। तो मेजॉरिटी का मतलब ये होता है कि वहाँ पे जितने भी अलग-अलग कास्ट क्रीड के लोग हैं वो सब मिलके जिसको जिता रहे हैं वो जीतेगा। तो मेजॉरिटी विंस हमेशा होता है, लेकिन मेजॉरिटी विंस कब होगा? जब वो माइनॉरिटी को भी साथ लेकर चलेगी, ठीक है, तभी गवर्नमेंट अच्छे से वहाँ वर्क कर पाएगी। दूसरा है कि it is also necessary that rule by majority does not become rule by majority community. तो रूल बाय मेजॉरिटी का मतलब मैंने आपको भी बताया था कि सिर्फ ऐसा नहीं हो कि जो कास्ट के लोग ज़्यादा हों वही पावर में आ जाएं। रूल बाय मेजॉरिटी का मतलब होता है कि सब लोगों, सब रिलीजन, कास्ट, क्रीड, कलर के लोग साथ में हों और साथ मिलकर जिसको मेजॉरिटी से वोट दे वो जीते। ऐसा नहीं हो माइनर ग्रुप वाले जो कि लाइक मान लो कि एक जगह क्रिश्चियन है, एक जगह हिंदू है, क्रिश्चियन लोग ज़्यादा हैं तो हिंदू लोग सप्रेस हो गए, या हिंदू लोग ज़्यादा हैं तो क्रिश्चियन लोग सप्रेस हो गए, नहीं, दोनों ही मिलकर वोट दें, जिसको मेजॉरिटी से जिताएंगे वो जीतेगा। तो रूल बाय मेजॉरिटी होता है, रूल बाय मेजॉरिटी कम्युनिटी नहीं होता, ठीक है, in terms of religion, race और लिंग्विस्टिक ग्रुप। ये दो पॉइंट्स है। इसका एक्सेप्शन क्या था? श्रीलंका। श्रीलंका के अंदर मेजॉरिटी एरियाज्म फॉलो किया जाता था। वो क्या था?
वहाँ पे सिन्हाला और तमिल स्पीकिंग लोग थे, ठीक है। सिन्हाला लोग 74% थे, तो उनको ही प्रायोरिटी मिलती थी, उनके बुद्धिज्म रिलीजन को ही प्रायोरिटी मिलती थी, यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट जॉब में उन्हीं को ही प्रायोरिटी दी जाती थी और तमिल्स को इग्नोर किया जाता था, and it leads to civil war in Sri Lanka, ठीक है। ये इसका एक्सेप्शन है। आगे बढ़ते हैं हम, तो स्टार्ट करते हैं हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फाइव पॉइंट्स के लिए फाइव फाइव मार्क्स के लिए फाइव पॉइंट्स लिखने होते हैं, थ्री मार्क्स के लिए थ्री पॉइंट्स लिखने होते हैं। How are complaints treated as testimony to the success of democracy? Very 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 important question. पहले क्वेश्चन का मीनिंग समझो कि कंप्लेंट्स जो हमारी शिकायतें होती हैं वो टेस्टिमनी, टेस्टिमनी क्या होता है, हम कुछ भी एक प्रमाण देते हैं ना किसी भी गलती का, किसी भी, जैसे मानो कि आपने एग्जाम दिया है ना और रिजल्ट आया, तो वो रिजल्ट किस चीज़ का प्रमाण है कि आपने एग्जाम दिया होगा, ठीक है। तो ये होता टेस्टिमनी। कंप्लेन टेस्टिमनी है कि भाई डेमोक्रेसी की सक्सेस हो रही है। इसका मतलब क्या है कि डेमोक्रेसी के अंदर हमारे पास इतना राइट है कि हम क्या कर रहे हैं, बोल पा रहे हैं, कंप्लेन कर पा रहे हैं, सरकार को अपनी गलतियां दिखा पा रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, सड़कों पे उतर रहे हैं, अनशन कर रहे हैं। लेकिन क्या ये आप डिक्टेटरशिप में कर सकते थे? अगर यही चीज़ आपने हिटलर के सामने करी होती तो कोई जिंदा बच पाता नहीं, लेकिन डेमोक्रेसी में आप जिंदा भी बच रहे हैं, आपकी डिमांड्स मानी भी जाती है। तो यही जो कंप्लेन आप कर पा रहे हैं ना, यही सक्सेस है डेमोक्रेसी की। अब इसको कैसे आंसर के फॉर्म में लिखना है? To some extent complaints are treated as testimony to the success of democracy. ये क्यों है, इसका रीजन हम देख लेते हैं आगे। Slow and inefficient government. Some people complain that democracy is less effective government and it is slow in functioning. There is no doubt that non-democratic government can be more effective because they are fast in decision making, but it is not certain that decision are right or wrong. तो भाई हमारी गवर्नमेंट स्लो है और इनएफिशिएंट है, ऐसे लोग बहुत सारे कंप्लेन करते हैं, ठीक है। स्लो तो है क्योंकि डिसीजन मेकिंग में टाइम लगता है, इसीलिए ही तो डिसीजन अच्छे होते हैं। पर क्या इतना टाइम किसी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में लगता? नहीं लगता, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, एक लीडर होता है, उसने जो डिसीजन लिया वो मान लिया जाता है। लेकिन डेमोक्रेसी के अंदर लोगों के हित के बारे में, अलग अलग लैंग्वेज के लोगों के बारे में, कैसे ये जो हम नई चीज़ एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं, क्या ये सब लोगों को फ़ायदा देगा या इससे किसी को नुकसान भी होगा, सारी चीज़ें कंसिडर करके ही डिसीजन लिया जाता है। तो स्लो है, इनएफिशिएंट नहीं है, ठीक है। लेकिन लोग ये कंप्लेन करते हैं क्योंकि कोई और दूसरे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट फास्ट हो सकती है, लेकिन राइट और रॉन्ग है या नहीं है, कुछ जगहों पर इनएफिशिएंट का नहीं बोलेंगे हम, कुछ लोगों के लिए सही हो सकता है वो डिसीजन, कुछ लोगों के लिए गलत हो सकता है। तो जिनके अच्छा है वो तो एफिशिएंट गवर्नमेंट बोलेंगे, जिनके लिए बुरा है वो इनएफिशिएंट बोलेंगे। स्लो है because it is taking time in decision making. तो हम इस आंसर को लिख सकते हैं कि भाई लेस इफेक्टिव हो सकती है लेकिन इनएफिशिएंट नहीं है एंड स्लो होगी because decision making अच्छी हो उसमें समय लगता है। ठीक है, आगे देखते हैं। Unsuccessful in reducing economic exploitation. अब क्या है, there is no denying that democratic do not appear to have been successful in reducing economic inequality. हमारे यहाँ पे अंबानी भी है, हमारे यहाँ पे गरीब किसान भी है, तो भाई इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को तो डेमोक्रेसी कम नहीं कर पाई, ये मानते हैं। But it is only possible in democracy that people can raise their voice against not only economic inequality but also against all type of inequality. लेकिन ये हक सिर्फ आपके पास डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ही में ही है कि आप अपनी आवाज़ उठा पाओ, है ना, कि भाई भले आपको इन इकोनॉमिक इनइक्वालिटी मिल रही है, मनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही है, आप और प्रॉब्लम्स भी आ रही है तब भी आप आवाज़ उठा सकते हो डेमोक्रेसी में, लेकिन ये आवाज़ आप डिक्टेटरशिप या किसी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में नहीं उठा सकते। ठीक है, हाँ, all of these fact show, यही सारे फैक्ट हैं जो ये बताते हैं कि डेमोक्रेसी आज सक्सेसफुल है क्योंकि यहाँ लोग कंप्लेन कर पा रहे हैं और इससे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को सुधरने का स्कोप भी मिल रहा है कि आगे जाके आप कंप्लेन करोगे कभी ना कभी तो सुधार आएगा। ठीक है, चलिए, An ideal government would not only keep itself away from corruption but also make fighting corruption and black money to a top priority. कि जो एक गवर्नमेंट होती है ना, वो उसको करप्शन से तो दूर रखती है खुद को, लेकिन वो ये भी ध्यान रखती है कि करप्शन और लोग भी ना करें और ब्लैक मनी भी लोग अपने दबा कर नहीं रखे। तो इस स्टेटमेंट को आपको हाईलाइट करना है। ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ऐसे, इसमें आपको आपका आईक्यू लेवल का इस्तेमाल करके और बेसिक मोरालिटी का इस्तेमाल करके ऐसे क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ते हैं। आगे बढ़ते हैं हम। The three ideal values of government are legitimacy, responsiveness and accountability. मतलब आपके साथ भी कुछ गलत हुआ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में तो आप जाके गवर्नमेंट को बोल सकते हो। जैसे आपके मार्क्स अच्छे नहीं आते, आप टीचर्स को ब्लेम कर सकते हो कि मैम ने अच्छा पढ़ाया नहीं था, है ना। फिर उसके बाद क्या होगा, आप डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के पास अकाउंटेबल, जिम्मेदार ठहराने जाओगे तो आपको जवाब देंगे, मतलब रिस्पॉन्सिव होंगी और लेजिटिमेट है वो, क्योंकि वो लीगल गवर्नमेंट है, क्योंकि वो वही है जिन लोगों को आपने चुना था। ठीक है, तीन चीज़ें होती हैं आइडियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। And ideal government would not only keep itself, जो आइडियल गवर्नमेंट होती है वो करप्शन से खुद को दूर रखने की उसकी जिम्मेदारी तो होती ही है, बाकी अदर जो करप्शन कर भी रहे हैं उनसे लड़ती भी है और ब्लैक मनी को भी उजागर करती है अगर किसी ने अपने अंदर ले रखा होता है तो। तो लेजिटिमेसी की बात करें हम तो एक गवर्नमेंट वो होती है जिसको लोगों के द्वारा इलेक्ट किया जाता है, ठीक है, वो लोगों के वेलफेयर, हित के लिए ही काम करती है। करप्शन और ब्लैक मनी ऐसे दो बहुत बड़े सोशल एविल हैं हमारे सोसाइटी के अंदर, जिससे ही गरीबी, इन्फ्लेशन, पुअर पॉलिटिक एथिक्स, मतलब जो सारे एविल्स हैं, गलत चीज़ें हो रही हैं, उनका ये बहुत बड़ा रीज़न है करप्शन एंड ब्लैक मनी। क्योंकि इससे क्या होता है, जो अमीर लोग हैं, जो करप्ट लोग हैं, वो तो अमीर होते चले जाते हैं, बेचारे मजदूर लोग, गरीब लोग और गरीबी में धंसते चले जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रिस्पॉन्सिवनेस, एक government run by the representative, government को कौन चलाता है? जिनको हम चुनते हैं, हम वोट देते हैं, वो रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा, ठीक है। Who have mandates the people of their constituency, such evil practice which demotivate the people to re-elect their representative. अब मैंने किसी को चुना ये समझ के कि भाई ये तो हमारी सोसाइटी के हित के लिए काम करेगा, पब्लिक पार्क बनाएगा, जानवरों का ध्यान रखेगा, सोसाइटी के गरीब लोगों का ध्यान रखेगा, लेकिन वो तो बेचारे उन सब का जो पैसा आ रहा है उन सबके हित के लिए वो अपने अंदर लेकर उनसे प्रॉपर्टीज खरीद रहा है, तो मेरा मन तो हो जाएगा ना कि यार मैं दोबारा इसको तो नहीं चुनूंगी जैसे ही मेरे हाथ में वापस मुझे वोट देने की पावर आएगी, ठीक है। तो भाई अगर ऐसे लोग हैं तो आप उनके पास जाओ, उनको आपको रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, नहीं तो उनको आप अगले इलेक्शन में नहीं चुनोगे, ठीक है। थर्ड आता है अकाउंटेबिलिटी। एक गवर्नमेंट अकाउंटेबल होती है लोगों के लिए, ठीक है। For the management of polity and its resources, corruption and black money hinder the optimum allocation of resources, ठीक है। अब सरकार के पास पैसा आ रहा है लोगों के हित के लिए, तो उनके पास जो बजट आ रहा है आप उनको जाके पूछ सकते हो कि आपने वो पैसा कहाँ लगाया, ठीक है। वो पैसा आता है, उससे जो रिसोर्सेज आते हैं वो लोगों के हित के लिए आते हैं, उनके लिए नहीं आते जिनको आपने रिप्रेजेंटेटिव बना दिया है। वो वो पैसे लेकर अपने लिए प्रॉपर्टीज खरीद रहे हैं, लैंड खरीद रहे हैं, गाड़ियाँ खरीद रहे हैं, ठीक है। तो अगर वहाँ पे करप्शन और ब्लैक मनी होगा तो जो जहाँ तक वो रिसोर्सेज पहुँचने चाहिए, जहाँ तक वो पैसा पहुँचना चाहिए जो लोगों के हित के लिए आया था, वो उन तक नहीं पहुँच के जो रिप्रेजेंटेटिव है उन तक ही सीमित रह जाएगा और इससे ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगी, ठीक है। Next question, democracy is based on the idea of deliberation and negotiation. Deliberation negotiation मतलब क्या होता है? डिस्कशन, डिबेट्स, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, बहस होती है, तो इस पर बेस्ड है क्या डेमोक्रेसी, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। तो डेमोक्रेसी इन पर बेस्ड होती है, डिस्कशन होते हैं, डिबेट्स होती हैं, आर्ग्यूमेंट होते हैं। जैसे मम्मी पापा आप तीन चारों मिलके कोई डिस्कशन, कोई डिसीजन ले रहे हो कि गाड़ी कौन सा कलर की लेनी है, कोई बोलेगा ब्लू लेते हैं, कोई बोलेगा एक्टिवा लेते हैं, कोई बोलेगा माइस्ट्रो लेते हैं, तो क्या होएगा, बहुत सारे डिस्कशन होंगे, नेगोशिएशन होंगे, नहीं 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 ये नहीं लेंगे, नहीं वो वाली लेंगे, ठीक है। तो लेकिन उससे क्या होगा, डिसीजन अच्छा होगा, ठीक है। तो डेमोक्रेसी भी इस पर बेस्ड होती है, क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी इंपॉर्टेंस देती है लोगों के ओपिनियन को, है ना। लोगों की, बहुत सारे लोग हैं तो बहुत सारे लोगों की बहुत सारी ओपिनियन आएगी, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो ज़्यादा टाइम लेती है किसी भी डिसीजन को लेने के पहले। इससे क्या होता है, क्वालिटी डिसीजन मिलते हैं हमको। जैसे गाड़ी हम अच्छी लेंगे चारों के डिसीजन डिस्कशन के बाद, वैसे ही its decision may be both more acceptable to the people and more effective. और क्योंकि बहुत सारे डिस्कशन हो रहे हैं लेवल्स पे, तो सब लोगों के बारे में सोचा जा रहा है, तो ये इसको लोग ज़्यादा एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि इसमें हर लोगों के हित की बात होगी और ज़्यादा इफेक्टिव होगी। Democracy ensure the decision making will be based on norms and procedure. जो भी डेमोक्रेसी गवर्नमेंट के अंदर डिसीजन होते हैं वो एक प्रोसीजर के द्वारा लिए जाते हैं। पहले बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में जाएंगे, सारे लोग अपना वोट देंगे, ठीक है, फिर आगे जाएगा, प्रेसिडेंट को लगेगा तो वो वापस भेजेगा कि नहीं डिस्कशन करो, फिर प्रेसिडेंट के साइन होंगे। मतलब बहुत सारे लेवल्स होते हैं, बहुत सारे नॉर्म्स एंड प्रोसीजर के द्वारा एक डिसीजन लिया जाता है, तो वो लीगल डिसीजन होता है, सही डिसीजन होता है लोगों के हित के लिए, ठीक है। Transparency as a person have the right and means to examine the process of decision. RTI, भाई अगर किसी को जानना है कि कैसे हुआ है ये डिसीजन, कैसे लिया गया है, तो ये लोगों के पास राइट टू इन्फॉर्मेशन का एक राइट होता है, आप उस प्रोसेस को जान सकते हो। ट्रांसपेरेंसी रह रखती है गवर्नमेंट इतनी। It follows procedure and is accountable to the people. और ये एक प्रॉपर प्रोसीजर के साथ डिसीजन लेती हैं। लोग अगर पूछें तो अगर वो डिसीजन सही होगा तो भी आप गवर्नमेंट को जिम्मेवार ठहरा सकते हो, गलत होगा तो भी आप गवर्नमेंट को जिम्मेदार ठहरा सकते हो, क्योंकि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अकाउंटेबल होती है लोगों के लिए। The democratic government develops mechanism for citizen to hold the government accountable. और ऐसा एक प्रोसेस भी होता है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के पास कि आप गवर्नमेंट को अकाउंटेबल ठहरा सकते हो और गवर्नमेंट फिर अपनी उस गलती को करेक्ट करेगी, है ना। It makes a room to allow its own mistake. वो सुधार करती है क्योंकि उनको पता है अगर सुधार नहीं किया तो अगले इलेक्शन में हम उन्हें नहीं चुनेंगे, ठीक है। Democratic government follows mechanism for citizen to take part in decision making whenever they think fit. हम लोगों को चुनते हैं, है ना, हमारे रिप्रेजेंटेटिव ही चुने जाते हैं पोस्ट के लिए और वो हमारे बिहाफ पे डिसीजन लेते हैं। मतलब हमारा भी इनडायरेक्ट रोल होता है किसी भी डिसीजन को लेने में, क्योंकि वही लोग चुन रहे हैं। हम हमने जिनको चुना है उन्होंने उनकी कुछ पॉलिसीज़ हमें बताई होगी, हमने भी हमारे डिमांड्स उनको बताई होगी, तो वो उसी डिसीजन को लागू करवाएंगे जो हमारे हित के लिए होगा। तो इसमें हमारा इनडायरेक्ट रोल होता है डिसीजन मेकिंग के अंदर। और नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अब। Respect and equal treatment for women are necessary ingredient of democratic society. औरतों को भी इज्जत मिलना, इक्वल ट्रीटमेंट मिलना ज़रूरी है। इस ट्रीटमेंट को हमें बताना है। तो इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस की बात करें, to an inherited और self generated income is considered to be major means of empowering women. मतलब औरतों को इकोनॉमिकली वाइज इंडिपेंडेंट बनने देना, उनको इक्वल पे देना कि भाई वो कमाएंगी तो क्या होएगा, इज्जत होएगी उनकी, क्योंकि वो घर का भी काम करती है, लेकिन घर का काम तो ऐसे लेते हैं कि क्या ही है, ठीक है ना, काम करना उनको पड़ेगा ऐसे, लेकिन वो अगर वो बाहर भी इक्वल मनी रिलेटेड इंडिपेंडेंस मिलेंगी, वो कमाएंगी, तो उनको भी अपनी ओपिनियन रखने का हक मिलेगा सोसाइटी में। इक्वल पॉलिटिक्स एवं सिविल राइट्स, उनको भी पॉलिटिक्स के अंदर बराबर इंपॉर्टेंस मिले, उनको भी वो राइट्स मिले जो आदमियों के पास है। पहले राइट टू वोट वुमेन के पास नहीं था, लेकिन अब मिल चुका है। तो ऐसे ही राइट प्रोवाइड करना जैसे आदमियों को मिलते हैं। Ways of autonomy and freedom, वो सारी फ्रीडम एंड फैसिलिटीज़ देना जो आदमियों को भी मिलती है, जिससे कि आदमी एम्पावर हो पाए। Distributive justice to reduce inequality in resources and power, उनको भी जस्टिस प्रोवाइड करना, ठीक है, और इनइक्वालिटी कम करना किसमें, पावर में एंड रिसोर्सेज में। मतलब उनको भी वो सारे रिसोर्सेज, वो पा, सारी पावर दी जाए जो आदमियों के पास है, तभी तो आप उनसे इक्वालिटी उम्मीद कर सकते हो। ऐसे तो नहीं ना कि वो बेचारे दिन भर किचन में काम करें, फिर बाहर भी काम करें, फिर रात को जाके फिर घर संभालें, फिर उनके हस्बैंड उनके घर वालों सबको संभालें। तो आप ये चीज़ें आदमियों से भी तो एक्सपेक्ट करो और बाहर भी उनको सेम पावर दो ना फिर जो आदमियों को मिल रही है, ठीक है। ओके, तो लास्ट है इसका point, love, universal brotherhood, sincerity, honesty and integrity of character, firm attitude of rendering help. ये सारी चीज़ें जो इसमें लिख रही ना, सच्चाई, प्यार, ब्रदरहुड, ये सारी भावना, जेलसी उनसे नहीं रखना, एक पॉजिटिव फीलिंग्स भी उनको देना ताकि औरतों को भी उभरने का मौका मिले बाहर की दुनिया में। Removing social evil including violence, torture, humiliation, ऐसी चीज़ें सोशल एविल हटाना जो औरतों के लिए चली आ रही हैं, टॉर्चर, डोमेस्टिक वायलेंस, उनकी बदनामी करना, ये सारी चीज़ें नहीं हो, उनको वो इक्वल ट्रीटमेंट, डिग्निटी, इज्जत दी जाए जो आदमियों को मिलती है, ठीक है। यहाँ होता है आपका ये चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कंप्लीट। इसमें आपके चैप्टर की सारी समरी, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर हो चुके हैं। I hope you guys like it.